जहीं दोस्तों स्वागत है आप सभी का अनेकैडमी में दिस इस मानुविन प्रिताब सिंहें लेट स्टार्ट टुड़े सेशन चलिए शुरुवात करते हैं मारे आज के सेशन की गाईज अगर आप इंडिया के बेस्ट टीचर से पढ़ना चाहते हैं तो आपको अनेकैडमी करते हैं तो आपको उसके लिए काफी सारे हमें जाओं वाउचर्स और अदर अदर टाइप के तिंग्स जो हैं वो हमारे तरफ से प्रोवाइट किये जाएंगे इसे इसके अलावा देखिए हमारा जो यह मेंटर्शिप प्रोग्राम है यह अब बस खतम होनी की कगार पर है है 23rd of June जो है इसकी लास्ट डेट है तो जल से जल्द अपने आपको इन्रोल करिए और यह तो समय बहुत कम है और फस्ट कम फस्ट वाला सर्व यहां पर वाला है उससे तरीके से यहां पर मेंटर्श अपॉइंट होते हैं अभी देखिए हमारा महा सब्सक्रिप्शन ओफर चल रहा है और वह आपका जो है वह बहुत ही कम समय तक के लिए है जिसमें आप 25% प्लस 10% का डिस्काउंट कर सकते हैं अगर आप GS plus optional subscription लेते हैं या Iconic GS plus optional subscription लेते हैं तो आपको यहाँ पर देखे 35% के आसपस का discount मिलता है 1 year का जो cost है, 2 year का जो cost है, 3 year का जो cost है, इसमें MPS code आप जैसे ही use करेंगे, आप देखें काफी जाला मात्रम आपका जो price है वो down हो जाएगा Same goes with Iconic GS plus optional और अगर आपके पास budget का issue है तो कोई बात नहीं हमने loan की भी वेस्था आप के लिए कर रखेंगे, जिस दिन IS बनोगे आप इस loan को आराम से चुका सकते हो, तो कोई रिक्कत ही नहीं है साथ ही साथ देखिए, आपको 20 books created by best UPC experts जो 10,000 रुपे तक ही होती है, वो one year के subscription और उसके साथ जितनी भी और type के subscription आप लेंगे, उसमें one year minimum है, उसके ऊपर का जितना भी subscription लेंगे, उसमें सभी के साथ जो है, आपको free में यहीं मिलेगी इसके लाव आप plus subscription के लिए live plus subscription में देखे, live classes आप अटेंड कर सकते हैं, weekly test दे सकते हैं, structure courses आपको मिलेंगे, unlimited access मिलेगा, वहीं iconic subscription में you will get personal guidance, study planner, study material, expert guidelines, test analysis, यह personal guidance का जो factor है बहुत important हो जाता है, क्योंकि इसमें आपको जो है teacher से one to one mentorship मिलती है, आप doubt अपने पूछ सकते हैं आप समय से questions रेस कर सकते हैं, six month का यह देखे, simple plus subscription है, simple iconic subscription है, बट आपको जो है, अभी जब महा offer चाल रहा है, तो सीध्या plus plus optionally iconic plus optional के लिए जाना चाहिए, बट अगर आप plus and iconic भी लेते हैं, तो यहाँ भी आप MPS code use कर सकते हैं, जिससे आपको 10% का discount मिल जाए है, बारत और 23rd of June से हमारे नया बैस शुरू हो रहा है, free test series भी हम आपको देते हैं, free test series के लिए आपको करना किया है, महा भी जाना है, आपको an academy cap download करना है, MPS code use करना है, you will get access to our free test series, ठीक है, plus हमारी combat करके प्रत्योगिता जो है, every Sunday 11 a.m. पे होती है, यहाँ भी आप इसको unlock का सकते हैं, free of cost MPS code डाल के, और अगर आप इसमें जीतते हैं, तो आपको काफी कुछ अच्छा हमारे तरफ से पूर्ट झाल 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 युनिवर्सल वैक्सिनेशन आपको स्टार्टिंग से करना चीए था ये गवर्मेंट के बहुत बड़ी गलती हो गई कि उन्होंने भी जो कोवेड है उसको थोड़ा से लाइटली ले लिया इन बिट्वीन पीरियेट जब केसे जादा नहीं बढ़ रहे थे तो ये सारी अपने परिवार का ध्यान रखिए घर पे रहिए और पढ़ाई करिए अच्छे से बस ठीक है चलिया अब ये कल के कुछ एटिटोरियल से जो रह गए तो वह भी देख लेते हैं प्रोटेक्टिंग चिल्रन इन एज ओफ आर्टिफिशल इंटेलिजेंस ये आर्टिकल क्या कहने की कोशिश कर रहा था ये हैं अपन देखते हैं जो आर्टिफिशल इंटेलिजेंस के कुछ एक्जामपल सोचो तो ठीक है बिल्कुल सही सोचा आपने अलेक्सा है ना अमेचान वाली सीरी एपल वाले गूगल में है गूगल ही हम बोल देते हैं है ना और बहुत सारी जीजें जो हम डे-to-day life में यूज करते हैं आज की रेट में देखो जो किट्स हैं चोट चोटे बच्चे हैं हम लोगोंने मैं अपनी बात करूं तो मैंने जब सेवत क्लास में जाता पहली बार स्क्रीन टच फोन टच किया था आज की रेट में चोट चोटे बच्चे जो ह लग जाते हैं तो इससे काफी कुछ सीख तो रही है लेकिन काफी कुछ नुकसान भी है नुकसान क्या है नुकसान बहुत कुछ यह कि बहुत चीज़े सीखने को भी है इंटरनेट पर जहां इंटरनेट पर अच्छी चीज़े सीखने को है वहाँ पर इंटरनेट गलत नहीं है मतलब आप डिजिटल डिवाइट देख सकते हैं कि किस तरीके से कुछ बच्चों के पास तो है वा कुछ के पास तो कुछ accessible ही नहीं है इसके अलावा देखो राइटर जो में पॉइंट उठाते हैं वो यह उठाते हैं कि देखो जब बच्चा छोटा होता है उस समय उसके सीखने की उमर होती है और उस समय वो आपका यूट्यूब और जितने भी इस टाइब के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं या इंटरनेट पे अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स हैं उनको यूज करता है और हर प्लेटफॉर्म का अपना देखो बोट होता है जो प्लेट पर उनको इन आटिफिशल इंटेलिजन्स का यूज करके फेक न्यूस दिखाई जाती है और इसका लॉंग टर्म में इंपेट क्या पड़ता है कि वो जो है वो बायस सोच के साथ बढ़ा हो जाता है देखो जो एज होती है बच्पन में उसमें आपके पास क्या क् होते है प्रिफ्रेंसेस बिलीफ कस्टम्स है ना एमपेथी गुडवेल यह सारी चीज़ा आप बच्पन में क्रेट करते हो लेकिन जब आपको कुछ ऐसा मैटेरियल दिखाये जाएगा जो जिसका कामी है कि आपका विचार को चेंज कर दिया जाए तो फिर आपका दिमाग चेंज हो जाएगा आपका विचार चेंज हो जाएगा और फिर आप जो है अपने से सीखते हो नहीं सीख पाएंगे तो यह सब कैसे हो रहा है यह सब आटिफिशल इंटलिजन से हो रहा है तो कहने का मतलब है कि भाई बहुत सारे अडवांटेश तो थे लेकिन कुछ नुक स्पाइ का काम कर रहे हैं लोगों के पीछे अब भाईया यह समझ रहे हो लोग की प्रिविस्सी हराब हो रही है तो आटिफिशल इंटलिजन भाई अच्छी चीज तो लेके आया है साथ में कुछ समस्या भी लेकर आया है कि भाईया आज की डेट में बहुत सारी चीजे प बैटे बैटे हमारे लेपटाप के कैमरे हाइग हो जाते हैं उससे फिर आपको देखा जा रहा है तो यह सब कैसे हो रहा है यह सब इस आटिफिशल इंटलिजन्स के दुनिया में ही हो रहा है और आज की डिट में पॉसिबल है तो ये सारी बात नहीं है लेकिन देखो ऐसा नहीं है कि कहीं कहीं पर इसके लिए नियम नहीं है बहुत जगाओं पर artificial intelligence को control करने के लिए नियम है और इस तरीके के toys को ban करने के लिए नियम है लेकिन इंडिया में तो ऐसा नहीं है और बहुत जगाओं पर मतलब most of the countries में भी इ नहीं है तो यह सारी बात यहां पर देखने को मिली है इसके बाद एको राइटर बोलते हैं कि गवर्मेंट आफ इंडिया की जो स्ट्रॉंग पॉलिसी जो आई है लेजिसलेटिव फ्रेमबग जो आए है राइट को एजूकेशन और इस तरीके के सारी चीजों पर वह कहीं न कि बाइया सब के पास सेम सुविधाय नहीं है सब सेम तरीके से नहीं पढ़ाई कर पा रहे हैं तो ऑनलाइन ग्लाज बस कहने के लिए है जिनके पास डिश्टल डिवाइड जो इन चीजों को एक्सेस नहीं कर पाया रहें गरीवी की वज़े से फिर वह विचारे क्या करें समझ रहे हैं तो यह सारी चीजे हैं इसके अलावा कुछ ऐसे नियां में होने जहीं है जो अल्लिमिटेट पावर ना दे इंटरनेट प्रोवाइडर्स को इन अलग-अलग सोशल वीडिया प्लेटफॉर्म को जो इसका भी स्यूज कर सके तो यह सारी बाते हमने इस आर्टि करने की कोशिश कर रहा है जस्त अ सेकड़ ठीक है दो अटिनेंस रूट इस बैड री प्रोवागलेशन वर्स यह क्या है देखो इस आर्टिकल को देखने से पहले थोड़ा सा हम इस्ट्री के तरफ जाएंगे बात करेंगे कि आर्टिकल क्या कहने की कोशिश कर रहा है सबस क्या रहा है देखो जब पार्लेमेंट जब कॉंस्ट्रेंट असेमली ने हमारे कॉंस्ट्यूशन बनाया था तो उसमें कुछ इस तरीके का प्रोविजन नहीं दिया था कि एक बार कोई ओर्डिनेंस आता है मानलो कोई एक्स नाम को ओर्डिनेंस आया अब छे महीनी के के अदर कि आप ओर्डिनेंस को डबल से रपीट कर सकते हो जो कि ओर्डिनेंस को जल से-ल जैसे प्याल्यमेंस सशन में आती है पको पर्लेमेंस मों पेश करना होता मुँआ फिक है आपए फिर इतिहास देखा जाए आप राइटर ने इसी की की हिस्ट्री दिखानी तक नहीं गया था but 1990s के आसपास यहां पे देखने को मिला कि 19.6 per year ordinance आने लगे और जिसमें 7.9 2010 तक पहुँच गए थोड़ा सा संख्या कम हुई 7.9 per year 2010 और last couple of years में spike देखा गया है 16 2019 में 15 2020 में ठीक है और state government भी आजकल इसको अच्छे खासा use कर रही है देखो एक case था उस case का नाम क्या था मुझे जल्दी से याद करने दो फिर मैं बदाता हूँ आपको ठीक है यहां पर आया हुआ है ना ठीक है हाँ DC वादवा करके एक professor थे economics के तो उन्होंने एक चीज़ यह find करी थी 1966 से 1981 के बीच में कि बिहार ने करीबन 256 ओर्डिनेस जो है वो पास किये हैं और इन्हीं को repeat कर रहे हैं इनको अपने legislative assembly से पास नहीं करा रहे हैं यह मामला सुप्रीम कोर्ट में five judges constitution bench ने 1986 में वर्डिक्ट दिया कि भाईया आप जो है ordinance को repeat नहीं कर सकते हो आपको जल सजल इसको पार्लामेंट में जैसे ही सेशन में हो आपको इसको पास कराना है तो यह सारी चीज़े देखने को मिली और उस ruling के बावजूद भी आज भी यह चीज़े चलती हैं फिर देखो क्या हुआ पार्लामेंट से पास ना करा पाओ लेकिन उसके बावजूद भी सरकारों पर कोई फरक नहीं पड़ा है 2019, 2020, 2018 सब में ordinance पास हुए है और ordinance को repeat कर दिया गया है कुछ example अगर आप खुद से सोच के देखिए कि कौन से आपको example पता है जो बिल कभी आने की बात हुई थी लेकि पतनास तक नहीं आए लेकिन वह law बनके implement हुए हुए है तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा तो यह सारी चीजे जो है यहाँ पर देखने को मिली है और इसी का राइटर के यहाँ पर आलोचना कर रहे है कि बाईया जब देखो Constituent Assembly ने ordinance के power दी थी सरकारों को तो व ऐसे ही session में आती है आप इनको जो है तुरंत पास कराईए लेकिन अब क्या है इसको ऐसे टूल की तरह यूज किया जा रहा है इन सरकारों के द्वारा क्योंकि इनको पता है बहुत बार की बिल जो है वो पास नहीं हो पास नहीं हो पाएगा तो फिर यहाँ पर ordinance का यूज क भी करिया सकती है इस तिले करा जा रहा है तो इस पर जल्द से जल्द रोख लगना चाहिए सुप्रीम कोर्ट्स और वैरियस हाई पोट्स में इंटर्फेर करना चाहिए ठीक है तो इस इस इट गाईज एक आर्टिकल और था गया नहीं था बस ठीक है तो हमने अभी यहाँ पर तीन आर्टिकल देखिए एक आज का देखा है मैनेजिंग इन अफ हैवल यह जो बवाल हुआ हुआ है यूनिवर्सल वैक्सिनेशन का उसके उपर तो राइटार नहीं अनुमान लगाया है कि भाईया कम से कम अभी यहाँ पर इसको तीन महीं यह लगेंगे सब के लिए इंप्लिमेंट करने के लिए इस नॉट इजी कि यह सभी के लिए इतने जल्दी से अवेलिबल हो जाएं सिस्टम क्योंकि ना अतना प्रोडक्शन होगा ना ही उस तरीके का मैनेजमेंट चीन बनाओगा इसके बाद है प्रोटेक्टिंग चिल्डन इन इन दा ये ज ऑफ आ बहुत जादा कनेक्टिविटी पुरे विश्व में बढ़ रियल बंदा जो है बच्चा जो है जल्दी सीखता है कुछ प्रॉब्लम्स भी है जैसे कि बहुत सारे बच्चों के पास तो अभी सुविधाई निया अवेलेबल इंटरनेट की तो डिजिटल इवाइट भी जल प्रो मोगलेशन तो बिल्कुली गलत है कि आप उसको रिपीट कर रहे हो रिपीट करना तो बिल्कुली सही नहीं है तो यह सारी बात यहां पर राइटन ने कही है ठीक है अब आप लोग के कोई डाउट्स हैं तो आप मैं इसे पूछ सकते हैं कि आज के सेशन में हमारा एक चीज और रहेगा कि जो भी हमारे पुराने मन्त के कुछ रहे गए थे आटिके स्योंकि बीच में काफी क्लास नहीं हुए थी दूट कोविट मुझे कोविट हो गया था तो इसलिए उनको भी हम कवर करते हुए चलेंगे तो पहले यह खतम करे नहीं इसके लिए सरकारी स्कीम लेके आई थी इसका नाम थे लेक्टारल बॉंड स्कीम इसके अंदर क्या होगा कि अगर हैप्टी को के को जाके पैसा देना है तो पहले हैप्टी को जाना होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच में यहां से उसको अपना पैसा सब पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन के लिए यूज होता है इसमें एक समस्या क्या है इसमें समस्या यह कि भाईया जो यह हैप्टी है ना इसका नाम किसी को पता नहीं पड़ता है अब आपको कि हैप्टी का नाम पता क्यों पड़े कि भाई हैपी ने के को पैसा दिया है च तो यह चाहती है डिमांड यह काफी समय सारी और इस पर काफी कर्टेसिजम भी होता है अब यहां पर आ जाते हैं इस आर्टिकल के उपर राइटर बोलते हैं कि सुप्रीम कोट ने मार्ज 24 को एक हेरिंग करी और उसके बाद इन्होंने अपने ओर्डर को रिजर्व कर लिया इलेक्टरल बॉंड स्कीन के उपर ही यह हीरिंग थी और यह केस तीन साल से पेंडिंग है 2018 का मामला कोट में पड़ा हुआ है और पिछले तीन साल से जगर हम इलेक्टरल बॉंड की बात करें तो यह काफी एक समस्या का विषय रहा है भारत के अंदर काफी चर्चा चली है और यह पॉलिटिकल पाटी को फंडिंग के लिए यूज किया जा रहा है ठीक है अब इसमें देखो होता क्या है कि बहुत सालों अपने ब्लैक मनी को कर देते हैं है ना फॉरेंट से भी फंड आ सकता है तो यह सब चीज़ें जो हैं वह लूपोल्स हैं जिसका फायदा उठाया जा रहा है काफी जादा तो यहाँ पर देखे राइटर जो हैं वो यह बोलते हैं कि इन तरीके की चीज़ों को तूर रखना बहुत जरूरी है और इन सब चीज़ों में लिए टरांस्पेरेंसी होना सब्सक्राइब काफिस्ट के अंदर जरूरी है और इसको ज्यादा पैसा लोगों को ने डोनेशन दे रखी है इसके ज़्यादा चेले हैं जो इसको पैसा दे रहे हैं जो कि कल को फिर इनको advantage भी देना होगा तो यह जो process है ना यह अपने आप में questionable है और इसी की बाद यहाँ पर writer करते हैं ठीक है इसके बाद देखो across democratic societies and through time it has been proved beyond doubt that money is most effective way of buying policy of engaging in regulatory capture and of screwing the playing field in one's own favor writer यह बोल रहे हैं किस तरीके से पिछले कुछ सालों में यह बात तो समझ में आ गई है कि पैसा ज्यादा होने से किस तरीके सा आप election में influence अपना बढ़ा सकते हैं ठीक है अब सुप्रीम कोट जो है इस मामले को काफी समय से सुनने की कोशिश कर रही है अभी तक इस पर को जादा खास वह हुआ नहीं था यहाँ पर सुप्रीम कोट अभी सीरियस हुई है इस मुद्दे को लेके और लेट सी इस पर क्या होता है तो यहाँ पर देखी एक चीज जो reasoning दी जारी है राइटर के द्वारा वह दी जारी है कि भाईया देखो voter जो है वो किसी को vote देने जा रहा है तो उसको पता तो होना चीन है कि जिस party को vote देने जा रहा है वो party जो है actually में कहां से funding प्राप्ट कर रही है उस party को कहां से पैसा मिल रहा है तो यह जानना इसका right नहीं है क्या right to know नहीं है क्या voter का तो यह चीज भी यहाँ पर राइटर जो है वो point race कर रहे है ठीक है इसके बाद राइटर जो है वो यह कह रहे है कि बहुत जगाओं पर तो देखो जो यह election की funding होती है यह public पैसो से होती है मतलब जो government के पास fund होता है उससे होती है तो इसका क्या फाइदा हो सकता है मान लो कि चार political party है government ने चारों को 20-20 लाख रुपए दे दिया ठीक है कि 20-20 लाख रुपए में अपने election को खतम करो और सब को 20 लाख रुपए से यदा खर्चा करने का अनुमती नहीं है तो अगर ऐसा कर दिया जाए एक hypothetical example है तो फिर क्या होगा कि जो नया बंदा आ रहा है election लड़ने उसको भी पैसा मिलेगा और वो भी कंटेस्ट कर पाएगा और जो पुराने हैं वो तो करी पाएंगे देखो एक प्रॉबलम क्या है ना politics के अंदर हमारे यहां पे कि क्यों कोई आम आदमी election नहीं लड़ पा रहा है क्यों कोई आम आदमी election जीत नहीं पा रहा है क्योंकि नॉर्मल कोई ही खर्चा कम से कम 30,50,000,000 इतना तो minimum है कोई छोटे-छोटे elections में भी गाउं में अभी प्रधान रधान के election होते हैं तो 30-40,000,000 तो वहीं खर्च हो जाते हैं तो आप समझ रहे हो कि मतलब यह minimum amount जो है यह तो मतलब खर्च होना ही होना है तो यह पैसा आम आदमी कहां स अफोर्ड कर पाएगा भाई और फिर आज कल election में 30-40,000,000 थोड़ों खर्च करता है करोड़ों पैसे खर्च हो रहे हैं तो भाई फिर यह पैसे जो है यह आम आदमी तो नहीं कर पाएगा तो यह भी समस्ट्रा का विश्या है बिलकुल इसके बाद देखे आगे बरते हैं इसके बाद राइटर जो हैं वो बात यह कहते हैं कि बियार अंबेटकर के अनुसार दिस डिफेट था एंटाइर परपस अफ डेमोक्रिसी विच एज बियार अंबेटकर में मोले भी पॉइंटेड आउट वास नॉट जस्ट तो जन गारेंटी वन परसंट वन वोट बट वोट वन वैल्यू तो यह सारी बाते हैं आपके कह रहें कि बिया जो अगर यह इलेक्टरल बॉंड जो है यह सिर्फ फेवर कर रहा है कुछ लोगों को ही और बागी लोगों को एक्वाल अपॉर्चनिटी भी इसके वज़े से नहीं मिल रही है तो डेमोक्रिसी के लिए अ मिल रहा है कंपनी च्छों के त्लूप एक वालाओ कर रखा है तो अब होता गया ना लोग फेक कमपनी बना देते हैं फेक कमपनी बना कि उसके तुरू भाई पैसा कर रहे हैं यहां पर तो फिर यह ब्लैकमनी को वाइट करने का भी तरीका है इंडिरेटली है नश एक्ट तो यहां पर जुडिश्री को इसके उपर एट करने की सक्त से सक्त जरूरत है और जुडिश्री को इसके उपर एट करना भनता भी है तो यह सारी चीजे जो है राइडर इस आर्टिकल के अंदर कहते हैं और राइडर लास में यह भी कहते हैं कि 2018 है सुप्रीम कोट ने इस माम करते हैं जो आपका के निया बंगला देशन यहां पे आ आपके इस तरीफिकसे बंगलादेश और घा इंडिया का डिरिशन अभी चल सब्सक्राइब के ऊपए हैं थो शुरुआत करते हैं भारत और बंगलादेश के इस आक ट्रीकल के ऊपए तो friendship जहांब राइटर ने जो लिखा है अपना आर्टिकल इसको शुरुआत किया है कि friendship between India and Bangladesh जो है वो इतिहासिक है कोई आज से तो है नहीं 50 साल पुरानी है पहले Bangladesh भारत ही होता था फिर पाकिस्तान में गया फिर भारत नहीं पाकिस्तान से स्क्वाजादी दिलाई हमने काफी मदद करी है करीबन 4000 के आसपास इंडियन सोल्जर्स ने अपनी जान दी थी और भारत के अंदर करीबन 10 मिलियन बंगलादेशी जो है एक आखने हैं सब की रिफ्यूजी जो है उन्होंने शेल्टर ले रखा है इंडिपेंडेंस के बाद भारत और बंगलादेश की रिलेशन्शिप जो है वह काफी अलग-अलग डिफरेंट इफरेंट फेजिस से गुजरी है उसका कारण क्या कि बंगलादेश में रेजीमास अलग-अलग रहे हैं कभी मिलेटरी रूल आ गया है है ना तो दा रिलेश तो और बंगलादेश का रिलेशन थोड़े से थंडे वस्ते में जा रहे थे जो कि बीच में फिर मिलेटरी रूल और यह सब आने लगा और फिर देखिए जनरल जी यार रहमान जब आये तब भी ऐसी चीज़ देखने को मिली फिर देखिए क्या हो नाइटी नाइटी प्रिकी गवर्मेंटी जनता कूपता उस समय भी कोई खास रिलेशन थे नी फिर नाइटी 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 वन के बाद देमोक्रिसी वापस से वहां पर आने कोशिश करती है तब थोड़े थोड़े रिलेशन जो है वो सही होते हैं तो हाई एन लोस तो चला हुआ है ले जो है उन्होंने काफी सारी चीजों में काम तो किया है यह सब तो अच्छी बात है लेकिन कुछ बाते हैं जहां पर चिंता का विश्यच्च और उसको अब भात नहीं करते हैं अब लिखा जो है वो पड़ते हैं ठीक है तो भारत और बंगलदेश के बीच में पहले बॉर् लिया गया फिर क्या होगा बांगलादेश की जो गॉर्मेंट थी जिसको प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना जी लीट करती हैं तो उन्होंने बॉर्डर के पास थे एंटी इंडियन इंसर्जेंसी वाले जो एलिमेंट्स थे उनको हटा दिया जिससे की बॉर्डर पे आप फाइनली पीस है वना बंगलादेश इंडिया बॉर्डर पे भीच बीच में सीस फायर और एसा देखने को मिलता था बट शेख हसीना जी ने इन चीज को टेकल करने में बहुत अच्छा रोल अदा किया है भारत का बिगेस्ट टेडिंग पार्टनर है साउथ एशिया के अंदर एक्सपोर्ट बंगलादेश के अंदर जो है वो 9.21 बिलियन के आसपास है और इंपोर्ट जो है वो 1.04 बिलियन के आसपास है इंडिया ने ड्यूटी फ्री एक्सस दे रखा है बंगलदेश hosts बंगलदेश के अंदर को और बहुत सारे स्क्टर में हम इस तरीके से बंगलदेश की मड़त करते हैं वही ही पर भारत ।क ने इंडिया ने थ्री से दिए हैं बांग्लादेश को रिसेंश के अंदर ति लाइन उफ क्रेडिट कि और लोण में अंतर होता है लाइन क्रेड़िट का मतलब यह होता है कि हम जो है सामने वाली कंटरी को यह पोचनुटी दे रहे हैं जिसे मैं बोल दो कि भाई मैंने किसी को मैं मतलब एक exam l אבל लेलो माझ लो की आर्ट ये वीडियो धे रहे हैं तो मैंने बोल दिया कि राज को मैंने line of credit दे दी है एख जार रुपे अब एक हजार रुपए कि लाइन आफ खरडिट का मतलब यह कि राज मेरे से जरुछा journée पर एक हजार उपय तक ले सकता है और अगर इसे बहुत करी हैं और उसमें से काफी सारी पूरी भी कर दी है Bella पूरी नहीं हो पाई हैं तो भारत में यह समस्य हमेशा रहे रहे बागलादेश के साथ नीं के साथ रहे हैं कि हम बादे बहुत करते हैं कारण होता है रैड टेपिम मubenलब जो सरकारी प्रोसेश थ्लो हो जाता यह यह सब चीज़े जो है थोड़ा सा इस वज़े से चीज़ देखने को मिलती है डिसेंटली अगर हम देखें तो वन पॉइंट नाइन किलोमीटर का लॉंग बिरिज मैतरी सैतू भी बनाया गया है जिसको प्रैम मिनिस्टर नरीन मोदी जी ने बनाया है यह देखा जा सकता है स्टरीए कोश्टन से न तो ध्यान रखना जो रामगड बंगला देश के अंदर है और सब भारत के अंदर इसको जोड़ता है तो मैंतरी सैतरू किसको जोड़ता है पर में किलोमेटर का है तोड़ा सह तरहां रखेंगा यह परिं लिगली माइगरेंट जब बंगलादेश के बॉर्डर से भारत में गुस्नी की कोशिश करते हैं तो फिर उनको शूट आउट करके मार दिया जाता है तो यह चीज रोकनी है अभी हमारे external affairs minister जैशंकर जी गए थे तो उन्होंने यही कहा था कि no crime no death border बनाना है दोनोंगे देश के बीच का तो यह जो एक एम है इसको प्राप्ट करना है मतलब तरीके से जो जैशंकर साब का कहना थे डारेक्टली हो यह कहना था कि आप लोगों को हमारे देश में आने से रोक रहे हैं बहुत अच्छी बात है और आपको करना भी चाहिए लेकिन लीगल वे का फॉलो करिए और इस तरीके से ना करिए इसके बाद क्या श्री रंका नेपाल मालदी जो हैं वो कभी भारत के ट्रेशनल इंडियन एलाइज होत से पहले अफगानिस्तान में भी रुख गए थे यह सर्प्राइज इनकी विजिट थी अफगानिस्तान की जो कि यह पहले से प्री प्लान नहीं था और यह आर्टिकल जो है बिसिकली यह बात करता है कि ऑस्टेंज भारत आये तब क्या-क्या बातचीत सामने आई तो सबसे ने पहले देखो एक बात आई है अफगानिस्तान की भारत देखो जानता है मतलब भारत जो है वो तालिबान से ज्यादा दानce चाहता है और हम बिल्कृ美味 को जो है वो तालिबान दे कैते दिया जाए लेकिन आपको पता है कि पाक साई चनल से दोक्तरों मॉcking चाहत। और उसमें वो काफी हद तक पाकिस्तान की भी मदद ले रहा है एक चीज और है कि देखिए US ने एक deadline दी थी कि हम 1st of May तक जो है हमारी forces को अफगानिस्तान से ले जाएंगे अब इस पे भी विचार चल रहा है कि क्या 1st of May में ऐसा कर देना चाहिए कि नहीं है भी थोड़ा और समय लेना चाहिए तो यह सब एक तो मुद्दा था जिस पर काफी बारतलाब कोई दूसरा एक मुद्दा है काटसा का काटसा का मुद्दा क्यों है भाई क्योंकि आपको पता है कि इंडिया ने जो है है डिसाइड किया था कि वह S-400 मिसाइल सिस्टम पर्चेस करेगा कहां से रशिया से तो अब ऑस्टिन ने तो यह कहा है कि भी यह इंडरेटली जो बात आई है वह यह आई है कि अभी तो डिलेवरी ली नहीं है आपने पर डिलेवरी अगर आप ले लेंगे तो फिर आपको बी कॉंजिक्वेंस जो है वह सहने पड़ जाएंगे काट साहब को पता है यूएस का एक एक्ट है काउंट्रिंग अमेरिका वह वाला जो एक्ट है जिसमें यह बात सामने रखी गई है कि अगर कोई भी ऐसी कंट्री जो यूएस की अनिमी कंट्री के साथ ट्रेट करेगी यूएस की जो जो मतलब फेवर कंट्री नहीं है उनके साथ ट्रेट करेगी मैं आपको बहुत सिंपल बता रहा हूं तो फिर यूएस जो है उन कंट्री के उपर सेंक्शन लगा देगा तो कार्ट साथ को लेके यहां पर यहां पर एल लॉयड ऑस्टी ने चिंता व्यक्त कर रखा है एक और यहां पर देखो चाइना का नाम तो नहीं लिया गया है तो यह सारी बाते जो हैं वह सामने आई है और जहां तक बात करी जाए अफगानिस्तान पीस प्रॉसेस की तो अभी हमने देखा था कि रश्यांने मीडियेट किया था एक नया जल्दी ही समिट होई और अफगानिस्तान में भारत जो है देखो वहां की गौवर्मेंट को बहुत जादा सपोर्ट करता है ठीक है भारत ने काफी जादा अगर सत्ता में आएगा तो पाकिस्तान की टेरेटेस्टों की मदद कर सकता है अफगानिस्तान की जमीन को यूज करने के लिए अगेंस द इंडिया तो इंडिया को यह प्रावलम हमेशा रही ती तालिबान से लेकिन अभी हमने एक जो चेंज किया है हमारे फॉरेंट पॉलि पॉचर में तालिबान ही आगया अफगानिस्तान में तब फिर हमें यहां पर जरूरत पड़ेगी एक कम्म्यूकेशन चैनल होने की तालिबान से तो इसलिए इंडिया ने यह अभी जल्दी शुरू किया है यह काफी पहले से जानकाल लोग जो है वो यह कहते थे वो चाहत है कि भारत जो है वो सीज में इंडल भारत जो है वो तालीबान से बातचीत करें और तालीबान किसाथ संपर्ध में रहे और फाइनली जो है भारत ने इस चीज के ऊपर किया ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला आर्टिकल जो है दा वे फॉरवर्ड या आर्टिकल आया है मैमार के जनता कूप से रिलेटेट ठीक है अब इसको भी थोड़ा सा अपन देखते हैं देखो मैमार में ऐसी पहली बार नहीं हुआ है कि जनता कूप हुआ है आपने अंडर में की कोशिश करी है 2010 की अगर आप लास्ट टाइम बात कर दो 2010 में जो लास्ट आपके मिलेटरी कमांडर थे उन्होंने से नहीं डेमोक्रेसी लाने की कोशिश करी थे और उसके बाद यह जो इलेक्शन इलेक्शन हो ते सत्ता आई थी पर प्रॉब्लम क्या हो हो रहे इस से पहले भी देखो इस तरहीünf चीजें महार के आर्मी के ड्वारा किया गया है जनता कूप वहां पे देखने को मिला है लेकिन यह स्वरस्ट टाइम आसा हो रहा है कि यहां की जो मिलेटरी है अब वो इस प्रोटेस्ट को जो मैमार में हो रहा है अगेंस इस जनता कूप उसे कुचलने में मतलब कह सकते हो आपकी खड़ी नहीं उतर पा रही है उसको शांत नहीं करा पा रही है इससे पहले जब भी इस तरिये की चीज़ें होती थी तो प्रोटेस्ट होता था तो जो ज काम ही नहीं ले रही है चीज़े मतलब चाहे मिलिटरी ने भी कितने लोगों को मार दिया है वहाँ पे अभी हम एक दिन आर्टिकल पढ़ रहे थी कितना हुमन राइट वायलेशन हो रहा है हम यह भी देखने की मेहमार से जो काफी सारे लोग हैं वह भाग के मिज़ोरा मार रहे थे तो अभी पॉर्टर सील कर आए गया है कल ही देखा था हमने यह तो कहने का मतलब यह कि पहली बार इस तरीकिया का प्रटेस्ट जो है वह उतर गया है जंता जो है यह इस्पेशली जो यंग पीपल है मांके वह बिल्कु सुकारने को तैयार नहीं है जंता कूप और और वह चाहते हैं डेमोक्रेसी आए उसमें काफी सारे गौर्णमेंट एंपलोईज जी भी जो प्रटेस्ट कर रहे हैं और यही सब बात ही साथ के लिके अंदर लिखी हुई है कि क्या वे फॉरवर्ड है और जहां तक बात करी जाए मिलेटरी की मिलेटरी को ऐसा लगा आएंगे लेकिन अब यह मामला जो है शान्त होने का नाम ही नहीं ले रहा है अब इंटरनेशनल प्रेशर तो है ही है साथ ही साथ जो मैमार की जो जनता है वो भी इस स्टेप के अगेंस्ट में काफी डटके सामना कर रही है ठीक है और मैमार की वैसे इतियास उठाके देख जो अभी ठीक है और जजेस क्लोस्ट प्रोप्स एंड़ बार्स ओमरेटा यह आटिकल क्या है देखो अभी चौबिस एप्रेल कि 2021 को जस्टेस एन वी जस्टेस एन वी रमाना यह नाम याद रतुलाव यह नाम बहुत सुनना है क्योंकि ही इस गोइंग टो बी अवर नेक्स चीफ जस्टेस ऑफ इंडिया और अभी आटिकल क्या आया है देखो यह आटिकल यह आया हुआ है अपन जहां बहुत अगा डिटेल में नहीं जाएंगे थोड़ा सा बायस भी है आटिकल लेगिन ठीक है कुछ अच्छे पॉइंट्स भी है सामने इस आटिकल के उन्होंने काफी इंटर्फेर किया वहां की स्टेट गवर्मेंट के फैसले के अंदर और किस तरीके से हाई कोट में फेवरेवल बेंचेस को बैठा है ऐसे लेटर में जो रिड्डी सावे उन्होंने लिखा था अब यहां पर देखो राइटर जो हैं वो यह बोलती है कि अ अगर यह थोड़ा भी चांस है जो कि अगर यह थोड़ा भी चांस है तो फिर यह देश के लिए अच्छा नहीं है ऐसा राइटर यहां पर बोलते हैं बाकि क्या सच है क्या गलत है यह तो फूचर में पता पड़ेगा लेकिन जो टूप पॉसिबल आउटकम्स के यहां पर राइटर बात करती है वो यही करती है कि एक तो या तो यह होगा कि भाई सब्सक्राइब बात सही कह रहे हूं तो अब यह चीजे कैसे क्लियर होंगे जब यह खुच चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बन जाएंगे तो यहां पर राइटर यह बोल रहे है को सिस्टम होना चीए को तरीका होना चीए जिसके थुरू जो है यह चीजे जो है वो इंटर्वल बिट्वीन टू डोजेज ऑफ कोवी शील्ड से सेंटर गॉर्मेंट सेंटर गॉर्मेंट ने कहा है कि कोवी शील्ड वैक्सिन जो है वह ज्यादा इफिशेंट तब होगी जब पहली और दूसरी डोस के बीच में ज्यादा गैप कर दिया जाए तो सिक्स तू एट वीक्स का गैप रखने की बात यहां पर करी गई है तो नेशनल एवार्ड अनॉंस हुए हैं वैसे तो यह यूपीस के लिए बिल्कुल इंपॉर्टन नहीं होता है पर अगर कोई वन डे एक्जाम देता है तो आप ज़रूर पढ़ लीजेगा वन डे एक्जाम लाइक एक एससी बैंकिंग इन समने ऐसे कुशन सा जाते हैं तो नेशनल एवार्ड में देखो बेस्ट फीचर फिल्म मिली है तो अपर लोबस ऐसे यह ना सिम्धन करके यह मल्यालम फिल्म है कंग नरनावाद को फिर से नेशनल एवार्ड मिला है बेस्ट एक्टर का मनी का पर यह भी पूछति है नहीं पूछती है नहीं तक करें बाद देखा है तो इसके बाद देखो क्या है ministry of external affairs silent on reports of UAE role in India Pakistan detenti देखो मामला क्या है मामला यह है कि अभी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हलका सा आप कह सकते हो कि relation थीक होनी कगार पर पहुंचे थे जब ceasefire वाला agreement हुआ और इमरान खान पॉम ने हमारा airspace दिया यूज करने के लिए तो अभी क्या देखने को मिल रहा है सुनने में ऐसा आरा reports का ऐसा मानना है कि यह जो बैक चैनल टॉक्स हुईती है इंडिया पाकिस्तान के बीच में जिसके वज़े से यह एग्रिमेंट जाके संभव हुआ उसमें UAE ने काफी mediate किया है UAE की तरह काम करी है और UAE ने काफी चीजों को solve करने की कोशिश करी है बेटविन इंडिया और पाकिस्तान और इंडिया और पाकिस्तान के बीच में आपको पता है कि ऐसा माना जाता है कि अब बाइलेटरल इशुज हैं और इंडिया पाकिस्तान दोनों ही चाहते हैं कि कोई तीसरी कंट्रि चाता जो है वो इंटर्फिर ना करे पाकिस्तान ऐसा चाता है नहीं चाता है यह तो पता नहीं बट इंडिया जरूर चाता है कि इस तरीगी चीजे ना हो आपको शिमला का record याद करना होगा जहां पर यह बात होई थी दोनों कंट्रीज के बीच में कि भया अपना तुमारा मामला इसमें तीसरे कंट्री को ना इनवॉल्ड किया जाए तो तीसरे कंट्री को इनवॉल्ड ना करने का एक और कारण होता है देखो आप चाहे कितनी बड़ी बड़ी कंट्रीज ले लो यह सारे जो हैं वह आम्स एक्सपोर्ट करके काफी सारा पैसा कमाते हैं अब भाईया कहीं देशों के बीच में बॉर्डर डिस्पूट नहीं होगा तो किसी देश के आर्मी क्यों आम्स खरीदेगी क्यों इंडिया एस फोरेंड विसाय सिस है अगर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में चीजें जो हैं वह मतलब सौल हो जाएं तो इस अच्छी कोई चीज नहीं है ठीक है एक मेरा आज आपका आप लोगों के लिए कुश्चन इस आर्टिकल में उसका जिक्र भी है रेट्स करके एक और इसे करके तो यह रेट्स जो है यह किसका पार्ट है उनाइटे नेशन का या किस चीज का है तो कमेंट सेक्ट में ज़रूर बताइए ठीक है और आज का जो प आपेज पॉलिस्टी जो टांस्पोर्ट मिनिस्टी के दोर अनाउस करी गई है इसकी एक खास बात यह है कि बड़ी अच्छी है जरूरत थी इसकी लेकिन राइटर जो है इस आर्टिकल में बात करेंगे कि चलिए ठीक है आपने बहुत अच्छी पॉलिसी बनाई है लेकिन का इंप्लिमेंटेशन कैसे करेंगे उसमें एक चिंता जनक मार्ग मतलों चिंता जनक एक कोशन है राइटर देखो यहां पर बात करते हैं कि देखो अभी कुछ समय पहले 2019 में आपने मोटल वहीकर अमेंडमेंट एक लाया था कुछ अमेंडमेंट किये थे मोटल वहीकर ला कि उन्हें नहीं नहीं करने दिया तो यह जो समस्यय यह फ्यूचर में भी मिलने वाली है आप देखो राइटर जो है वह क्या क्या कहते है कि देखो propaganda वहीकर पे इंप्लीमेंट हो जाएगा ै24 तक और उपर सब जगह पर हो जाएगा वैसे इसमें कुछ और बाते भी थ तक 1 April 2022 तक जो है यह government vehicles पे implement हो जाएगा और 2024 तक यह proper सब जगा पे हो जाएगा वैसे इसमें कुछ और बाते भी थी जैसे कि टोल बूत अगले साल तक खतम कर दिये जाएंगे एक बात यह थी और दूसरा यह था कि green tax जो है वो implement किया जाएगा ऐसी बहुत सारी चीटें जो है सबसीडी भी दी जाएगी अब यहाँ पर देखो कुश्चन यह भी आता है कि 15 से 20 साल पुरानी गाड़ी है भारत में ऐसे तो काफी सारी चल रही है आज कल क्या होता है न देखो जो मिडरी क्लास जनता है या फिर जो लोग क्लास जनता है अगर दे बॉन टो बाय कार तो यह भी वो लो सेकंड हैंड या थाड हैंड गाड़ी ले ले लेते हैं अब यह जो गाड़ियां होती हैं कि मतलब नॉर्मल ही समय जो होता है वो 15 साल 16 साल 14 साल इतनी पुरानी हो चुकी होती है तो कहने का मतलब यह कि भाई बहुत सारे लोग तो खुद से भी गिवप नही गाड़ी एक लाग में थोड़ों दिलाओगे अब कितना भी सबसेडिया दोगे जो छे लाग की गाड़ी या पांच में दिला दोगे सारे चार में दिला दोगे मतलब इस चाहदा क्या कर पाऊ गे तो यह हर कोई नहीं चाहेगा न ही चीज़े खरीदना तो यह अपने गाड़ी यूज होती है आठ नो साल बाद इसको दूसरे जगाओं पर जाके बेज़ देते हैं उससे क्या होता है कि दिल्ली की गाड़ी है इसने पुरी इंडिया में सस्ती बिखती है क्योंकि यह पहले से चला रहे है वीजा दो लूप फोल्स और वह आगे भी देखने को मि नहीं गाड़ी ले पाएगा तो यह सब अपने आप में कुश्चन है मार्ग है कि हैवी कॉमेशिर वहिकल्स वाले जो लोग हैं यह कैसे करेंगे और यह सारी बहुत बड़ी बड़ी इसमें बाते हैं देखो एक तो कोविड नाइंटीन का जो इंपेक्ट पढ़ा है एकोन हो जाएगा तो यह भी एक अच्छी कोशिश है प्रियास है बट कितना जल्दी यह चीज़े हो पाती है किस तरीके से यह हो पाती है यह देखने लाइक चीज़े रहेंगी ठीक है तो इस इस वाट इस आर्टिकल इस ओल इबाउट इसमें देखो में जो राइटर का जो कंस जो कि support जो है वो state government का तो मिलने का ना साही chances है फिर देखो क्या है doubling down on a resilient India यह वाला आटिकल जो है इसको भी discuss करते हैं यह आटिकल बिचिकल बात करता है कि भारत में जो है with time धीरे-धीरे आप देखते हो कि भारत में आप यह देखते हो धीरे-धीरे कि जो आपके foreign companies है जो बड़ी-बड़ी foreign organizations है they are willing to invest money in our country और काफी सारी बड़े-बड़े organizations को यह लोग पैसा दे रहे हैं भारत के अंदर invest कर रहे हैं तो क्या कारण है कि यह लोग पैसा भारत में लगाना चाह रहे हैं मतलब कुछ तो उनको भारत में दिख रहा होगा ना तो उसी को राइटर इ हाँ पर पताएंगे कि कुछ major चार कारण राइटर को लगते हैं जिसके और जिससे उनको लगता है कि भारत में यह country जो है वो पैसा अपना लगाना चाहती है इस countrys के जो बड़ी-बड़ी organization है वो पैसा लगाना चाहती है companies like Google, Facebook, Walmart, Samsung, Foxconn, Silver Lake यह सब काफी पैसा लगा रहे हैं अभी आपने सुना होगा कुछ दिन पहले कि कौन-कौन सी companies में इन्होंने पैसा लगाया है अभी काफी news में रहता है कि Bangalore की फला company में लगा दिया जियो के साथ अभी Facebook की deal हो यह आपको पता ही होगा तो यह सारी इसी आप देख लो सबसे परला कारण क्या होता है population लोगों को लगता है कि जनता बहुत है इनक्या है ना दूसरा क्या है कि जो US-based companies उनको लगता है यह का इलको US जो है वो चाइना के ऊपर कुछ aggressive action ना ले ले और अगर हम चाइना में जाता इन्वेस्ट करेंगे तो फिर ह वजह से काफी लोग attract होते हैं इसकी तरह दूसरा है geopolitics US-China वाला issue कल को US कोई harsh action ले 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 तो फिर इंगे इसा प्रॉबलम में आ देंगे तो इसलिए वो लोग चाह रहे हैं थोड़ा safe side में जाना तीसरा है digital connectivity जो digital connectivity भारत में वो तो बढ़ी है अफकॉर 700 million इंडियन के आज पर आज की डिट में इंटरनेट है लेकिन जिनके पास नहीं है वो है 500 million तो यह अपने आप में बहुत बड़ा market इतना तो लोगों के जनसंख्या नहीं होती किसी country में तो यह 500 million को भी attract करना चाहे यह बड़े बड़े giant और यह चाते हैं कि ऐसे जगाओं पर इंवेस्ट किया जा जिससे कि यह 500 million जो है यह भी उसमें cover हो जाए इसके बाद क्या है national resilience भारत का भी जो image थोड़ी सुधर रही है एक हमने covid-19 की vaccine इतने जगाओं पर दी प्लस इतनी बड़ी जनसंख्या के प्लस अभी economic activity भी शुरू कर दी गई है vaccination प्रोग्राम से पहले ही तो यह सब अपने आप में मतलब एक अच्छा step था भारत की सरकार का जो देखने में मिला तो यही सब कुछ कारण से जिसके वज़े से राइटर को लगता है कि लोग जो हैं भारत में पैसा इन्वेस्ट कर जो रीजन रहा है वो रहा है कोई 19 में जॉब जाना कोई 19 में इंकम ना आना और इसके वज़े से चीज़े देखने को मिली है हुआ कि मिडल क्लास से तो बिल्गुल गरीब तब का बनी गया बहुत सारे लोग सब नहीं कुछ लोग तो इसके वाज़े से काफी problem देखने को बोलते हैं इसे इसे फिफF Putin chp और उसके अपर से सारी कंट्रीज जो है साथ अटा लेंगी फिर हूआ क्या कि दोजह Пока उबामा साप के टैन्य ओर में वहा था फिर आये डॉनार्ट्रं टर्म तो डोनार्ड ट्रशंप जब आये तो डोनार्ड स्वालान ट्रम ने भाई आपको इस डील से बहाल ले लिया फिर हमने एक चित देखी कि बाइडन साब सत्ता में आये हैं तो पुरे विश्व को उमीर है कि बाइडन साब जो है वो इरान नुकलियर दील को फिर से ट्रैक पे ले आएंगे और काफी समय हो चुका है वैसे तो अभी थंडे बस्ते में चल रही है चीज़ें ऑल दो है यह ऐसे मीडियेटर की तरह काम धंग से करेगा तब ही चीज़ें आगे संपन हो पाएंगे अधर वह काफी दिफिकल्टी देखने को मिलेंगी फिर क्या है मैमार बॉर्डर श्ट अमीर स्टीन सोवर रिफ्यूजी क्राइस आपको पता है कि मैमार के अंदर जो है वो मिल पर सील करा दिया गया है सेंटर गवर्मेंट के द्वारा फिर यहां पर देखो एक आपके IPS थे उन्होंने परमबीर सिंग जी उन्होंने चार्जिस लगाए थे उन्होंने कम्प्रेन करी है ठाकरे साब को रिगार्डिंग देर होम मिनिस्टर तुसी पे शरत्मार जी का अंप्रदान करना जैसे की चावल के बदले में राइस राइस के बदले में घेहूं ले लेना ठीक है तो यह क्या था बार्टा सिस्टम पहले होता था तो अब यहां पर देखने को मिल रहा है की च्छतिसगर की एक ट्राइब है जो महुआ फ्लॉवर्स का सील करके आंद्र मुर्दीगरम एरियास नकसल हिट सुकमा रीजन सुकमा का नाम आपने काफी सुना होगा च्छतिसगर में वहां से और यह 40 km ट्रेवल करके आंद्र प्रदेश में गोदावरी इस्ट गोदावरी डिस्टिक में आते हैं और वहां पे इस तरीकी चीजों को अंजाम देते है फिर आमने कहे टो एक आर्टिकल कल पर सो भी पढ़ाता कि चाइना जो है किस तरीके से अपनी मनमानी कर रहा है और अभी फिलिपिन्स ने चाइना को अक्यूस किया है कि वह यह आप इंकरजन कर रहे हैं डिस्प्यूटेट सी के अंदर जो की बिल्कुल सही नहीं है तो दि सब्सक्राइब करते रहे हैं तो चलिए मिलते हैं कल ध्यान रखिए अपना हसते रहिए मुस्कुदाते रहिए पढ़ाही करते रहिए स्यू टोमारो जय हिंद्ट जय भारत तो चलिए स्टार्ट करते हैं से रिटोरियल को दा बाइडन टच्टू सूबर येट सब्स्टेंटिव टाइस यह देखो इंडिया एंड यूएस की रिलेशन को बताने की कोशिश कर रहा है यह आर्टिकल की भिया डोनाल ट्रम के समय और अब बाइडन के समय में क्या-क्य अंतर आने को हो सकता है और अभी तक क्या हुआ है तो यहां पर देखी स्टार्ट किया गया है राइटर के दौर इस आर्टिकल को कि भिया देखो एक साल हो चुका है जब यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट डोनाल ट्रम्प उस समय जो थे वो भारत में आये थे स देखो भी यह दोनों ही कंट्री में नंबर ऑफ जो कोरोना वाइरस केसे थे वर्ल्ड में वह हाइस थे और अब तो स्टेडियम का नाम भी चेंज हो गया है एक सालकेजम राइटर यहां पर दे रहे हैं फिर बोल रहे हैं कि हम आपर प्रेसिडेंट भी चेंज हो गया है ज बिटाय है जो डॉनल्ड टर्म की कुछ पॉलिसी इस ती जो काफी ज्यादा घातक साबित हो रही थी युएस के लिए अकॉर्डिन टू दा बाइडन साब लाइक डबलु एचो को लेके जो उनका एक रुद्ध था पैरिस क्लाइमेट एहिमेट को लेके उनका जो एक अप करी है इसके बाद देखो राइटर जो है वो बोलते हैं कि ऐसा लगता नहीं है इसा लगता है कि बाइडन जी जो है वो डॉनल्ड टरम्प की जो पॉलेसी थी इंडिया को लेके जैसे इंडिया को थोड़ा सा ज्यादा क्लोज में रखने वाली उसको चेंज करेंगे कारण है तो उन्होंने अपन एलाइस को कॉल किया अपने एलाइस पार्टनर सकता है तो उन्होंने पिया इंडिया को भी कॉल किया आफ्elyn इ container के इसके बाद अगर बात करें तो काफी सारी बात एसके डिफेंस सेकेटरी ऐनने नेसिनल सेक्योरिट एडवाइजर जो है वे मारे इ जो हैं वो चलती रही है ठीक है एक चीज़ यहां पर देखा और बोली जा रही है कि ऐसा नहीं है कि इंडिया और यूएस हैं यह सिर्फ मतलब ऐसा होगा कि डोनाल टर्म के समय में पास में थे और अगर अब हम चाहिने से थोड़े से रिलेशन ठीक होते हो नजर आ रहे हैं तो वापस से यूएस से अलग हो जाएंगे नहीं अब यूएस को हमने काइंड ओफ एक बहुती क्लोस टाइस बना हैं डोनाल टर्म के वेको राइटर जो है वो बताते हैं कि बाइडर जी का या अपना एक स्टैंस रहेगा वह कोड के लिए सेम रहेगा को फोकस करेंगे कोड को आगर बढ़ानी कोशिश करेंगे साथ ही साथ जापान ऑस्टिलिया के साथ बे अच्छ रेलेशन बिल्ड करेंगे चारों मिलके क करने की कोशिश करी क्योंकि जो आपका क्या कहते हैं इसे चाइना का जो डॉमिनेंस है वो तहीं से रिया में बढ़ी रहे तो उसको रोकने के लिए यहां पर क्वार्ट की ज़रुवत तो रहेगी रहेगी समझ रहे हैं तो यह चीजे तो रहेंगी इसमें कोई चेंज होनी की बात नहीं है इसके बाद राइटर जो हैं वो बोलते हैं कि देखो चाइना का जो अग्रेशन था लाइन ऑफ एक्ट्रोल के आज पास जो 2020 में इंडिया और यूएस को पास लेके आया चाइना के देखो क्या हुआ जब बॉर्डर डिस्प्यूट हमारा चाइना के साथ हु उसके बाद इंडिया ने जो है वो यूएस को सपोर्ट करना शुरू कर दिया और इंडिया जो है वो यूएस के थोड़ा सा क्लोस चला गया और यह चीज रश्या को भी पसंद नहीं आई रश्या भी हमार टैडिशनल पार्टनर है और वहीं रश्या जो है वो चाइना के बैठा हुआ है तो दोनों ही रशिया और इंडिया के बीच में एक उंडेस्टेंडिंघ ये भी फिज पर बात रहे तो यह जो एलेसी पर हुआ था इसी के चलते हुए मालबार exercise को quad में कराया गया था वनना इससे पहले quad जो है वो militical iconization नहीं बनके रही थी लेकिन ये पहली बार ऐसा हुआ था कि quad countries ने मालबार exercise को conduct कराया था और भारत पहले ये चीज अलाओ नहीं करता था बट इस बार भारत ने भी इसको allow किया है क्यों किया था क्योंकि भिया चाइना जो है वो काफी जादा aggressive था बॉर्डर पे और चाइना को हलके में लेनी की गलती है भारत दुबारा नहीं कर सकता है इसके बाद एक वो राइटर जो है वो एक मुद्दा उठाते हैं कि एक जो point रहेगा जो दोनों कंट्रियों के बीच में problem का विश्य फूचर में हो सकता है वो है human right violation राइटर ऐसा कह रहे हैं कि विया जो अभी present भारती सरकार वो human right violation पे जादा बोलती नहीं है और काफी जगाओं पे ऐसे instance पे नाम आता है कि विया human right violation हो रहा है by present government तो ऐसे cases में कह रहे हैं राइटर कि Biden जी जो है या फिर जो कमला Harris जी जो है ये लोग विया इसके against में बोल सकते हैं क्योंकि इन लोगों की तो policy ही रही है human right violation हम नहीं होने देंगे तो वहाँ पे फिर इंडिया US के relation में थोड़े से खटास आ सकती है एक और problem future में देखने को ही मिल सकती कि जब हम S-400 missile system की delivery लेंगे from Russia आपको पता होगा कि US में एक act है काटसा ठीक है काटसा act का basically मतलब है कि अगर आपने हमारे दुश्मन countries के साथ यूएस ने कहा है कि आप हमारे दुश्मन countries के साथ trade करेंगे तो आपको हमसे भी sanctions झेलने बढ़ेंगे तो काटसा मतलब अभी जो है वो रश्या के लिए ही कहा गया है तर्की के साथ यूएस ने यह किया तर्की ने S-400 missile system रश्या से खरीदा था तो यूएस को जमानी हम बात करें अफगानिस्तान को लेके ठीक है अफगानिस्तान और पाकिस्तान को लेके यूएस और इंडिया के बीच में क्या हो सकता है तो देखो अफगानिस्तान पाकिस्तान को लेके जो है इसमें भी इंडिया जो है वो लूप से बाहर है क्यों है देखो भारत की जो सर जूरी नहीं है तो यह हमारे लिए घातक इसलिए साबित हो सकता है कि यूएस की एक policy है कि नाट पार्ट आफ दा प्रॉब्लम नोट पार्ट आफ दा सॉलूशन कि भाईया अगर आप अपना अलग से नाम बना सकता था एक अपना position बना सकता था लेकिन वह भारत के हाथ से जा रहा है क्योंकि हमारा जो पूरा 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 एक relation था वह आफगाइस्टान की गॉवर्मेंट से था और इंडिया कहीं नगहीं आज भी चाहता है कि वहाँ पर गॉवर्मेंट का ही सारी चीज़े जो हैं वह देखने की बात करी गई है ठीक है तो दिस इस वाला हमारा यह वाला आटिकल आई होप आपको जो चीज़े हैं यहां पर समझ में आई होंगे ठीक है इसके बाद है असेम्बली पोल्स टू किक ओफ ऑन मार्स 27 अब यह क्या है देखो भी यह अभी पहली चीज़ तो आपको यह डेटा याद करने की जरूरत नहीं है क्यों यह चेंज होगा क्वाटर फॉर ऐसे से करके तो अपने को बस अपने दिमाग में एक आईडिया रखना है कि हां बाई ऐसा कुछ हुआ था और यह ऐसा हो रहा है ठीक है तो आपको यह डेटा याद डिजिटल लाइबरेरी लाँच करी थी और पिछले साल की बात है और उसी के अंदर देखने में आया कि 23.79 लोगों ने रजिस्टर करा लिया है इसकी सर्विसिस को अवेल करने के लिए तो यह अपने आप में बहुत ही अच्छी चीज रही है कि सरकार का एक बहुत लेको तो वहाँ पर कहीं एक्जामपल में कोट कर सकते हो इस तरगी की चीजों को याद रखो अगर तो इसके बात क्या इंडिया चैन नौट अबंडन अस्ति श्रिलंका दिखो उनाइटे नीशन में क्या हो रहा है कि श्रिलंका के ऊपर वह चलने वाला है वोट होने वाल स्क्राइब करने वाले नाम आपको याद करते हैं एक नाम आपको याद होगा जमाल जमाल कसगोगी यह देखो एक जनरलिस्ट है वाशिंग्टन पोस्ट पैस न्यूस चैनल के न्यूस पेपर के और इनको जो है काफी प्रसिद इसलिए थे क्योंकि यह जो MBS है मुहम्मद बिन सल्मान जो है यह प्रिगाउन प्रिंस ऑफ साओधी अरेबिया इनके अगेंस में काफी जादा क्रिटिसिजम करते थे, इनके अगेंस में काफी सारी चीजे लिखते थे तो क्या हुआ कि जमाल कसगोगी जी को एक जगह पर गायब कर दिया गया गया गायब हो गये उनकी उनको मतलब कैप्चर करके मार दिया गया और इसमें जम्मेदारी धहराए गई थी क इसकी साओधी अरिविया की कुछ ऑफिशल्स की और उसमें जमाल कजगोवी जी का उस ऑफिशल्स को मानने कारणे बताई आता है कुछ इंटर्नल बैर थी एसेटरा एसेटरा और उसमें कहीं MBS जी का नाम नहीं था कि मुहम्मद बिन सल्मान जी ने ओर्डर किया था कि इनको कुमारवाद दो ऐसा कुछ तो अभी एक डिक्लासिफाइड फाइल आई है यूस के रिपोर्ट की उसने ऐसा कहा है उसका इसा मानना है कि भाईया MBS मुहम्मद बिन सल्मान का इसमें रोल था इनकी मृत्यू के पीछे ऑल्दो यहाँ पे जो सिंपल सी बात है कोई इस बात को विल्कुल खारिच किया है कि ऐसा कुछ है नहीं यह एक मन घड़त कहानी है ठीक है चलिए तो इस एक बार यह वाला आईडिटोरियल फिर से कर लेते हैं बैडन वाला देखो सिंपल सी बात समझने कोशिश करना इस एडिटोरियल के अंदर जो आज न्यूस भी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं आई है तो अब इस बात करते हैं कल भी सेशन होगा संड़े में ध्यान रखना तो तब बाइडन टेश्ट तो सोबर ये सबस्टेंटिव टाइस यह आटिकल मैं इसको देखो लाइन बाइन नहीं कर रहा हूं आपको समराइस करनी कोशिश कर रहा हूं इसमें देखो ये कहा जा रहा है कि जब यूएस में डोनाल ट्रम्प थे तो वो भारत के साथ अपनी जो मीट में आये थे जो एक इवेंट हुआ था उसमें उन्होंने काफी ज़्यादा बढ़ चड़के भारत के फेवर में बाते बोली थी भारत के पक्षन मे को भी कॉल किया था इसके बाद देखो कुछ मुद्धों कि यहां पर बात करी जा रही है जैसे कि सबसे पहले अगर हम चाइना वाला इशू ठालने की चाइना से कारण जो है भारत का रिलेशन अभी यूएस के करीब जाने का हो गया को आपनी इंपोर्टेंस बढ़ा दी फिर हमने एक चीत देखी कि किस तरीके से रश्या के साथ हमारे पंगे हो सकते हैं और रश्या के सा समांग खरीदने से यूएस से मारे पंगे फ्यूचर में बढ़ सकते हैं S-400 मिसाइल सिस्टम की बात करी नौड स्टीम 2 पाइपलाइन प्रजेट की बात हो रही थी इसके बात अफगानिस्तान वाला एंगल भी हमने समझाए कि अफगानिस्तान की एंगल में भारत का रिल प्रजेट आहीं है फिर हम देखा कि इकनौमी जो है वो क्वाटर थर्ड में जो है वो ग्रोव करने वाली है देन 23.79 लाक राटिकल जो है वो है डेट ट्रैप यह आर्टिकल जो है यह क्या करने की कोशिश कर रहा है देखो आपको पता है कि तमिलनाडू के अंदर जो है क् मात्रा में वहाँ पर पताकों का उत्पादन किया जाता है अभी वहाँ पर देखने को क्या मिला कि एक रिसेंट इंसिडेंट सामने आया वेरुध नगर के अंदर जिसमें 20 लोगों की जान जो है वो चली गई है और 28 वरकर्स जो है वो हॉस्पिटल में है और यहाँ पर र पहली बार है यह आपको भारत के और भागों में तो मिलता ही मिलता है तमिल नाडू में काफी देखने को मिलता है क्योंकि वहाँ पर जो है फाइल कैकर इंडस्टी है तो यहाँ पर हम बात करें यह जो इंसिडेंट हुआ इसमें most of the victims जो थी है वो women's थी और यह एक बड़ दुर्भागे पूर्ण बात है कि बार-बार यह घटना घटती है बार-बार safety measures बताया जाते हैं कि हम follow कर रहे हैं बार-बार बताया जाता है कि यह कानून बन रहे हैं लोग इस पर ध्यान दे रहे हैं चीजह हो रहे हैं लेकिन इंसिडेंट जो है repeat हो रहे हैं फिर वो writer जो warning and safety advisory सब कुछ आपने कर लिया होगा ठीक है बट क्या इससे फिर future में फाइदा होगा क्या अब आप इस चीज़ को सुनिश्चित कर पाएंगे कि future में इस तरीगे के incident ना हो writer जो है वो बोलते हैं कि देखो कारण जो है क्या कारण है जिसके वज़े से ये incident हो रहे है वो fix है ये कारण कोई नए नहीं है ये पुराने कारण है पहला सबसे बड़ा कारण जो है सामने आया है वो है unlicensed units जो फरजी units बन जाती है फरजी units मतलब मान लो भाई किसी एक बं लाइसन शुरू कर रहे हैं तो उनके उपर तो कोई regulation नहीं नहीं कोई देखी नहीं पा रहा है जिसके वज़े से फिर चीजे देखने को मिलती है कभी कभी क्या होता है कि जो administrative authorities होती है उनके साथ मिनका nexus होता है अब वो nexus किसी भी fiduciary lab के लिए हो सकता है किसी भी और तरीके से human rights का violation हो रहा है जब proper सुविधा नहीं दी जा रही है तो किस तरीके से इनको काम करना allow किया जाता है गवर्मेंट की वह authorities तो questionable है ना जिनका ये काम होता है इस चीज को देखना कि आपके यहाँ पे जो factories हैं वो किस तरीके से work कर रही है जो industries हैं वो किस तरीके से work कर रही है ठीक है इसके बाद देखो राइटर ने एक तो मुद्धा उठाया unlicensed unit का दूसरा इन्हों ने उठाया है कि सब leasing of contracts भी एक बहुत बड़ा इशू है सब leasing of contract फो क्या होता है इसको भी मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे तो सब leasing of contract की बात हो रही है सब leasing of labors भी होता है यह भी राइटर ने बाद में उठाया है कि सब leasing of contract सब leasing of labors यह भी एक बड़ी दुबागेपूर्ण चीज़ें जिसके वज़े से चीज़े होती है क्या है यह आप इसको दो ऐसे देखो कि मान लो भी है चार लोग एक फैक्टरी में काम करते है ठीक है अब इस फैक्टरी के अंदर जो यूज है वो दो लोगों का ही है तो यह फैक्टरी क्या करती है यह लाइसेंस फैक्टरी थी इसने अपने दो employees जो है किसी को उधार पर अब क्या होगा अब आप यह देखेगा कि भी यह पांच में से उसने मान लो उसकी कैपिसिटी दो बनाने की है उसने तीन बनाने के लिए जो यह इलीगल वाले फैक्टरी इंडस्ट्री इंसे कह जब है तीन बना के हमारे ले आओ अब क्या होगा इनके आं तो प्रॉपर नहीं है प्रॉपर तरीके से लोग आई नहीं है भीया पटाका बनाने में भी तो स्किल्ड लेबर चाहिए जो उस काम को जानता होगा वही कर पाएगा ना कोई तीसरा चौथा बंदा आकर तो कर नहीं पाएगा चानक से तो यह चीजे जो हैं यह एक बड़े रीजन की तर हैं वह हर जगा रखे रहते हैं तो पटाके बनाने में उसका यूज होता है तो जैसी थोड़ी से भी आख पकड़ती है तो पूली आख पकड़के जो है पूरा पूरा माहूल खराब हो जाता है इसके बाद क्या है अंट्रेंड वर्कर्स जो है या फिर पाई स्रीट इसके वज़े से पॉब्लम देखने को मिलती है अभी जो लेटेस्ट एक्सिडेंट है इसका जो कारण वो सामने यह बताया जा रहा है कि या एक जो लेबर थे वो थोड़े से चक्कर की स्थिती में थे मुर्शित हो रहे थे और वो गिर गए जिसके वज़े से जो सीमी फि देखने को मिली है इसके अलावा क्या है अगर आप क्रैकर इंडस्टी की बात करें भारत में तो तो दीदीद्रे टेक्नोलोजी को हर जगा इंट्रियूस किया जा रहा है लेकिन हमारे यहां पर फायरवक इंडस्टी आज भी जो है वो लेबर इंटेंसिव है लेबर इंट क्योंकि इससे भी समस्या बढ़ेगी क्योंकि जब इतना हजाड वर्क है इतना डिंजरेस वर्क है और अगर यहां पर अगर आप मशीन का यूज करेंगे तो थोड़ा सेफटी अपने बढ़ जाएगी लेकिन अभी क्या है कि सस्ता करने के चक्कर में लोगों को बैठा के बनाया जा रहा है जिसाब आप एक जामपल ले लो यार एक पापड आप जानते हो पापड आप खाते हो गए है ना पहले लिजजट करके कंपणी जो है बड़ी फेमस थी लिजजट करके गूप बनाता यह आपका मतलब कह सकते हो आपकी यह सेल गवर्न बॉड़ी है और बहुत सारे पापड़ी कंपनी जो मार्के में टेक ओवर कर रही है तो यह किस से बन रही है मशीन से बन रही है तो मतलब समय के साथ चीज़ों को चेंज रहने की ज़रूरत होती है यहां पर क्या हो रहा है यहां पर समय के साथ चेंज नहीं हो पार है जिसके वज़े जोजना होगा कि किस तरीके से technological innovations को इसमें introduce करके include करके इन चीजों की हालत को सुधारा जा सकता है और सबसे important चीज जो ये nexus create हो जाता है ये फरजी industries के बीच में और जो अलग-अलग संस्थान है जो आपस में इनके बीच में एक pact हो जाता है टाई हो जाता है वो चीज ना हो corruption खतम होगा तो अपने आप ये चीज़े और बैटर लेवल पर आएंगी और government की जो agency जिनका काम है इन चीज़ को सुनिश्चित करना की proper तरीके से चीज़े चल रही है वो इस चीज़ को सुनिश plan for Palestine यह article क्या कहता है इसको भी देखनी कोशिश करते हैं पहले थोगा सा एक basic idea में आपको देना चाहता हूं तो इसराइल जो है वो आपका देखो Donald Trump के समय काफी US के close था ठीक है क्योंकि Trump जो है वो इसराइल के काफी आप कह सकते हो supporter रहे हैं और उन्होंने इसराइल को समय स समय पर support किया है इसका एक example आपको याद होगा कि Donald Trump ने US की embassy इसराइल के अंदर जो है वो जैरूसलेम में बनाई थी कहां बनाई थी जैरूसलेम ठीक है मैंने मैं आपाट डालना भूल गया हूं और आपको दिखाता तो जैरूसलेम क्या है अपने आप में एक समस्या का वि इसराइल भी अपनी capital क्या बनाना जाता है जैरूसलेम अब उद्दा क्या है कि वर्ल्ड के अलग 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 countries हैं बहुत सारे लोग इसका accept नहीं करते हैं कि जैरूसलेम जो है वो इसराइल का part है लेकिन US ने जब एक कदम उठाया था कि उन्होंने जैरूसलेम को जैरूस कर लिया था डोनाल ट्रम के समय अब मामला कहना मामला यह आर्टिकल जो है बिसिकली कहने की कोशिश कर रहा है कि ब्या ट्रम्प सहाब तो थे वो चले गए अब आए हैं बाइडन सहाब तो क्या बाइडन सहाब का जो अप्रोच रहेगा इसराइल के लिए वो सेम रहेगा जो ट्रम्प का था या फिर अलग हो जाएगा और अलग हो जाएगा तो क्या कितना अलग हो जाएगा कि यह सारी जो hiç patience लिए थे ट्रंप जी ने यह वापस उसको ले ले लेंगे क्या हैं कि कहेंगे कि हमारी अभेकर को हम बंद कर रहे है जरू स्लमें हम कुछ और प्रामला जो है यह इस आर्टिकेन में लिखा हुआ थोड़ से समझने की कोशिश करते हैं तो डॉनाल्ड ट्रॉम्प कर इसराइल से काफी अच्छा रिलेशन रहा है उन्होंने अपने इलेक्शन के दौरान इसराइल के पती अपने प्यार को दर्शाया था और इसराइल हमे आने से पहले अनेक्सेशन भी किया था न्यूस बहुत बड़ी हाइप हुई थी तो उसका भी कारण यह था कि उनको पता था कि ट्रॉम्प जी कुछ भोलेंगे नहीं बाइडन साब कल को आते हैं तो समस्या उन्हें देखनी पर सकती है तो ट्रॉम्प ने एक जो कदम उठ पर इस था कि भाईया हम रिकटनाइस करते हैं आपकी कैपिटल को इसके अलावा देखो इसराइल जो है उसको इराम भी पसंद नहीं है और इरान भीया आपके डोनाल ट्रॉम्प को पसंद नहीं था तो आप देख सकते हो कि यहां पे तरीके से नेक्सस था दोनों ही कंप् इसके बीच में during that period of Donald Trump. अब यहां पर राइटर जो है वो Biden जी की बात करते हैं कि Biden जी आएंगे तो क्या करेंगी क्या वो इसराइल से जो डिलेशन है Trump जी के द्वारा क्रेट किया गया था उसे खराब कर देंगे उसे क्या मतलब उसको आगे नहीं बढ़ाएंगे सारे डि जो कंट्रोल ने रखा एक आगी सारी एरिया का illegally तो वो वापस करके उनको एक अलग देश बना दिया जाए तो इसका जवाब देखो जो राइटर हैं वो यह देते हैं कि बाइडन साब जो हैं वो externally भले दिखा दें कितना भी कि हम चीजों को चेंज कर रहे हैं हम चीजों क उस तरीके से नहीं mold up करेंगे और diplomatic बनने की कोशिश करें लेकिन अंदर से जो फैसले ले जा चुके हैं Donald Trump के द्वारा वो उसको change नहीं करेंगे इसराइल से अपना relation को maintain करेंगे राइटनेक टर्म यूज करिए cosmetic कि मतलब ये US के तरफ से कॉस्मेटिक ली रिखाया जाएगा कि वो कुछ कर रहे हैं वो इसराइल से थोड़ा सा नराज हैं कि आप ऐसा करिए आप ऐसा करिए लेकिन internally वो नहीं चाहेंगे कि ऐसा हो ना ही वो प्रेशा डालेंगे इसराइल के ऊपर तो इस इस वाट इस आर्टिकल इस वाल इबाउट कि जो भी डोनाल टर्म के फैसले थे जैसे कि जारूसलेम वाला ही ले लो जारूसलेम में ही इंबसी रहेगी continue रहेगी प्लस अगर आप बात करो कि और भी कुछ अलग-अलग फ बात आ रही है कि इरान जो है वहाँ भी डोनाल टर्म के अपना लगी रिलेशन बिल्ड हो गया था बिल्कुल एनिमी वाला है ना बट बाइडन साब ने तो कहा था कि नुकलर डील में वापस लाएंगे हम और अब कोशिश भी हो रही है तो देखते है फ्यूचर में कि उस चलिए इसके बाद देखो न्यूस क्या आ जाते हैं आज की तो पहला एक न्यूस है टूल किट केस टू सीक एंटिसिपेटरी बेल बताओ कौन से प्रोवीजन में लिखी हुई है इंडियन काम भारत की कौन से लौ में है क्या कानून है जल्दी बताओ समय बेस मत करो मैं आ क्षेटन वहने आप से पूछें फिर जवाब देना है पहला इंडियन के किस सेक्शन में रिखा हुआ है और दूसरा कोस्चन में कि क्या देश给 ।ो पता है इसको पता है कि कल को इसके अगेंस में F.I.R. हो सकती है और अगर मैं अरेस्ट होंगा तो मुझे बेल मिल जाए फिर से मैं रिपीट करता हूँ एंटिसिपेटरी बेल का मतलब यह होता है कि एंटिसिपेट करना कि फ्यूचर में आप अरेस्ट हो सकते हो और आपको बेल डे दी जाए कि कल को आपको पुलिस अरेस्ट करने आए तो आप उनको पर्चा दिखा दो और उसके बाद आपको पुलिस अरेस्ट ना करे मेरी बात समझ में आई एंटिसिपेटरी बेल की तरह हमने पढ़ी थी इंटरिम बेल यह हमने अन्नव गोस्वामी जी केस में पढ़ी थी याद है आपको इंटरिम बेल क्या था इंटरिम बेल का यह था कि मान लो आपका बेल का जो मुद्दा है यह सेशन कोर्ट में पेंडिंग है ठीक है अब आपको कुछ समय लगेगा बेल मिलने में तो इस समय जा आप अरेस्ट हो जाओगे फिर क्या करोगे मतलब आप ओल लेडी एफाई आर आपके अगेंस्ट में हो चुकी है सारी चीज़ा आपके अगेंस्ट में है आपको पुलिस अरेस्ट करने कभी भी आ सकती है या फिर आपको अरेस्ट कर चुकी है और आपका जो bail का मामला है वो session court में pending है अब आप क्या करोगे आप interim bail फाइल करोगे high court में या supreme court में जिसमें कि आपको ये कहा जाएगा कि भाईया जब तक ये bail का मामला खतम नहीं हो जाए तब तक आपको कम से कम arrest ना किया जाए मतलब अगर interim bail अन्नव गुसामी जी के case में आपको याद होगा supreme court ने उन्हें दे दी थी क्योंकि यहाँ पर मामला चल रहा था तो interim bail का मतलब यह कि जब तक ये मामला खतम नहीं हो जाता जैसे यहाँ पर अगर bail cancel हो जाएगी तो भाईया फिर interim bail खतम मैंने बताईएगा जरूर कमेंट सेक्शन में कल मैं आपको जवाब जरूर दूँगा और मेरे दूसरे कोशन का भी जवाब दीजेगा कि क्या district court के अंदर anticipatory bail फाइल हो सकती है या नहीं ठीक है चलिए और वैसे आपको बताई देता हूँ चलो यह तो आप बताना मुझे supreme court के अंदर आप कब जाते हैं जब आपके fundamental light का violation होता है आप high court में कब जाते हैं जब आपके fundamental light का violation होता है किस-किस माध्यम से आप supreme court and high court में case लेके जाते हैं आप रिट्स के माध्यम से लेके जाते हैं रिट्स कितनी होती हैं पांच होती हैं कौन-कौन सी habeous corpse, mandamus, sarshishori, kui warrant, provisho ठीक है इसमें से कुछ रिट्स जो हैं वो public and private body zone के against में issue हो सकती है जैसे कि habeous corpus, habeous corpus और कुछ ऐसी रिट्स होती हैं जो सिर्फ public individuals के against में issue हो सकती हैं ठीक है तो this is it, बढ़ते हैं आगे चाइना pulls back from finger 4, यह तो finger के concept है मैंने आपको बताया था, इनको finger को होलते हैं क्योंकि कुछ इस तरीके से मुठ्छी बनाते हैं जैसे आपके हाथ के मुठ्छी है ना वैसा सा बना हुआ है ठीक है तो यह रा finger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो यहां पर देखने कोई मिला है कि चाइना जो है finger 4 से भी pull back कर रहा है तो यह बहुत अच्छी बात है दोनों ही देशों के लिए इंडिया और चाइना के लिए कि जो बॉर्डर पर इतने समझ से जो टेंशन चल रही है फाइनली यह सॉट आउट होने की तरफ आगे बढ़ रही है और लेट सी फूचर में अब जो है चाइना जो है इस तरीके की बावाल को अंजाम ना दे तो डिसंगेजमेंट जो है हम जानी रहे हैं काफी दिन से न्यूज में आ रहा है कि चल रहा है और उसी के तरफ यह आगे कदम बढ़ा है कि भाईया आप फिंगर फोर से भी जो है चाइना ने कुल्स बैक कर लिया है फिर इंडियन कंसर्ण अबाउट प्रिविस सी ऐसा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने भोला है देखो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने फेस्बुक एंड वाटसब की जो गट्रोवर्सी हुई थी प्राइवेसी वाली उसके उपर अपनी स्टेटमेंट दिया है कि फिर भीया आप जो है अफिडेविट फाइल करिए कि इस तरीए की चीज़े नहीं होंगी बहुत सब इलाके चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने यह कहाए कि यह जो इंडियन हैं हम लोग है भारती जो हैं हम लोग का एक कंसर्ण है कि इस तरीए की चीज़े ना हो और हम इस तरीए की चीज़ों को यहां पर होने नहीं देंगे एक चीज़ आपको पता होगा कि यह जो वाट्टेट का अपडेट आ रहा था यह सिर्फ इंडिया के लिए और हमारे आसपास के देशों के लिए आ रहा था च्योंकि यूरूपियन कंट्रीज में इस तरीए क को और वो बोलता है कि भाईया अगर आपने एक डेटा को एक आप की इंफरमेशन को दूसरे आप को दी तो वो कानून अपराद हो फिर आपको काफी सारी पेनल्टी जो है वो पे घंनी पड़ेगी तो इस तरीकी का लाव भारत में भी लाने की बात चल रही थी लेकिन का क्यों आता है कैसे आता है यह अपने आप में देखने की बात चलेगी थीक है सुब्रिम को सुप्रीम कूट पूट सॉफ हीरिंग औ केला पली अगेंस प्रवेटाइजिंग एरपोर्ट यह क्या अड़ानी जी को केला का एरपोर्ट देने की जो बात है उसी के ओपर यह नि पता होगा भाशन चार करके जो है एक आइलेंड बनाए गया यह अब शी 504 किया है यह कहां बनाया गया है इक अइलेंड बनाये गया है एक मिणिंट लोगों को सेटल करने के लिए कहां के दौरा बैंगलादेश के द्वारा इसमें जो रिफ्यूजीज है रोंग्याज रिफ्यूजीज है यह प्लान है बंगलदेश का कि उनको भसंचार में सटल किया जाएगा तो उसी के चलते हुए कि दोजास रिफ्यूजीज को और भीजा गया है वैसे तो विश्यू के काफी ज़्यादा क्रिटिस्म कर रही है मैं कि अस तरहीoon करने की कोशिशिश आफ्टर कुछ बोला उन्होंने आफ्टर दा हाँ वैक्सिनेशन वाला ड्राइव को इंप्लिमेंट किया जाएगा भारत में और उन्होंने ये भी गारेंटी थे कि जो इंडियन माइनर्टीज हैं भी आपको परिशान होनी की ज़रूरत नहीं है तो दिस इस इट गाई इस चली इस एक बाई इसको रिपीट करते हैं तो आज हमने देखें फर्स्ट हमने देखा है डेट ट्रैप ये एडिटोरियस जो है ये फाइर क्रेकर इंडस्टी से रिलेटेड था हमने देखा कि क्या कारण जो है राइटर के अकौर इंग थे जिसके वज़े से ये चीज़े देखने को मिलती हैं और चीज़ों में सुधार करके इस चीज़ों को रोका जा सकता है फाइर केकर इंडसட्री में समस्या जो है बहुत बाद दिखने को मिलता है कि इस तरीके के इंसिलेंट्स जो है यहाँ पर समय समय पर होते रहते है और अग़ अक座ां को रहुए तो य इसी वीक में cover कर लेंगे मैं आपको date wise बता दूँगा तो आप लोग इतना परिशान मत हो ये don't worry about it trust me और पढ़ते रही है ठीक है इसके बार हमने करिटोल देखा continuity not change is Biden's plan for Palestine और कल से modern history की class भी शुरू होगी timing जो है मैं telegram आपको update करूँगा तो यहां पर क्या article था यह article देखो आया था कि किस तरीके से Donald Trump के relation थे इसराइल के साथ और क्या Biden जी के भी relation वैसे रहेंगे क्या Biden जी भी openly इसराइल को इतना support कर पाएंगे जैसे Trump साहब ने किया था तो जवाब आता है कि openly तो नहीं करेंगे लेकिन अंदर से support रहेगा और change जैसा Trump जी ने किया है कोई भी move को reverse करनी कोशिश नहीं करी जाएगी जिसमें एक सबसे important मुद्ध है Jerusalem को as a capital बनाया गया था इस जिसको आपको अंदाजा लगाना होगा कि ऐसा actually में नहीं है कि जो Jerusalem है वो कोई मतलब of course Jerusalem is a disputed part disputed territory between Palestine के लोग और आपके इसराइल के लोग बट यह जो step उठाएगा था Trump जी के दोरा यह kind of indirectly ही था कि हम जो है Jerusalem को capital मानते हैं Israel की तो अब वो जी वापस तो नहीं करी जाएगी Biden जी के दोरा यह ची राइटर बोलते है राइटर यह बोलते हैं कि Biden जी जो है वो cosmetic way में मतलब दिखावे के लिए इसराइल से थोड़ा का distance दिखाएंगे या फिर कुछ चीज़े बोलेंगे अगेंस में बोलेंगे इसराइल के लेकिन in the end वो उसके ऊपर कोई action नहीं लेने वाले है ठीक है फिर हमने देखा एंटिस्पेट्री बेल के बाहरे में के बापे अंठीक्टी बेल के बाहरे में देखा थशा mere गषार के के अंदर सुपरीम कोट में जाते हो हाई कोट में आप 246 के अंदर जाते हो देहान रखना शाफ्रियुल्ठी नहीं को बाइस एससा बोलते हैं कि में ही पाई जाते हैं ठीक है अब देखो ये भी एक ही राइटर बोलते हैं कि अगर इन्होंने तहीं के सी जोड को सौट आउट नहीं किया तो काफी का यूज किया और उसके थुरू इरान के साथ एक सॉल्यूशन पर निकल किया इसका नाम था इरान निप्लियर भी ठीक है अभी अगर हम बात करें तो बाइडन साफ के टैन्योर में पहली बार इरान की कुछ प्रॉक्सिस के उपर बंबार्डिंग हुई है तो राइटर आप की साथ एके पर किसका टोज एलाई ए यह राए इसके इन्हों ने कांड़ फटकाल लगई इधर इरान को भी इन्हों ने थोड़ा-सा भी तंग कर दिया कैसे तंग कर डिया कि इरान की कुछ प्रॉक्सिस थी जो युएस को तंग कर ली थे इराट में इन्हों पर पाउमब तातर वाइसे अभी भी इरान चांसे हैं कि नाराज हो जाए इस बात से कि भाई यह हमारे उपर बॉंबार्डिंग करा दी हो फिरान यूकलीड में ना जानी की कोशिश करें वारतल आपना करें डिपलमेटिक टाइस पर ना जाए करेंगे ऐसा राइटर बोलते हैं अब वो तीन की चैलेंजिस कौन फॉन से इक बार देख लिया जाए तो सबसरे पहला देखो यहां पर यह आ रहा है कि पहला जो है कि अभी जो यह बॉंब कराया है बॉंब फ्रो इरान मिनिटेंग्स के उपर सीरिया के अंदर कराया है इरा यहां फिर और देखो दूसरा क्या है युएस की डिपेंडेंट्स ऑन साउधी अरेबिया जो है वह रिडियूस हुई है रेसन्स ने थीक है तो इसके वाजेसे क्या है कि साउधी अरेबिया को भी वाद पता है ईस जो है बमें ज्यादा भाव नहीं दे रहा है तो साउधी आपको पता है कि इस्राइल को इरान मिल्कुल पसंद नहीं है और आप एक तरफ इरान पे कह रहे हो कि आप जो है इस्राइल के लिए चुप क्यों इस्राइल भी तो काफी समय से हुमन राइट वाइलेशन कर रहा है और कब तक चुप रहा होगे तो यह तीन जो समझते हैं अभी बाइडल साब के सामने सबसे जादा है लास्ट मेरे को राइटर जो है वो यह बोलते हैं कि भीया पहले इन सब तरीके से चीज़े सोटाओ हो जा सकती थी डिप्लोमेसी यह वो बट अब जो है फाइनली यहां पे कुछ अलग तरीके का अटिटूड लेके आना होगा और आप ज्यादा डिप्लोमेटिक हर कंट्र इसे नहीं रह सकते हो बाइडन साब के लिए भी एक आए आपके जो पॉलिसी हैं वो आपको सामने लाने होंगे चाहे से कोई नाराज हो चाहे कोई खुश हो ठीक है इसके बाद देखो अबना आर्टिकल जो है वो है आधार आधार एस हर्डल अपकोस आधार कार्ट के है वो कैंसे लोग या फिर ऐसे अधार कार्ट ना बने होने के कारण या पिर अधार कार्ड में को समस्या होने के कारण जो उनको बैनिफिट्स मिलने थे गौर्ण्मेंट के तरफ से वह वह अवेल नहीं कर पाए फॉले एक्जाम्पल आप ऐसे लेलो मान लो भीया चावल रोटी गेहूं रोटी का लजश्रत हो या गेहूं चावल ठीक है यह सब राशन लेने के लिए आपको अधार कार्ड लेके जाना पड़ता होगा जो भी गरीब देखा के नीचे आते होंगे उनके लिए कह रहा हूं लेबर्स के लिए आपि जो भी सरकार की स्कीम से उसके अब भाई किसी के पास अगर यह अधार कार्ड नहीं है और वो गरीब ही एक्चुली में ही इस गरीब बड़ उसके पास वो अधार कारा भी नहीं है तो अगर वो बंचित रह जा रहा है इस सर्विस को अवेल करने से तो नुक्सान आखिर में वो किसका रहा है अफकॉस ज संधार कि तरह काम कर रहा है अभी क्या हुआ सुब्रीम कोट में में यह बात को एक्सेट किया और उसको कहा कि यह चिंता का विशा है एक मामला आया वह था उसमें यह लिखावा था कि तीन करोर राशनकाज जो है वो कैंसल हो गए भारत के अंदर आधार से में डाटाबीस कनेक्टिविटी ना होने के कारण अब यह अपने आपने चिंटा जनेक विशा है कि भाईया तीन करोड आशनकार अगर कैंसिल हो गए है जिसका मतलब तीन करोड ऐसे लोग जिनको जरूरत थी खादी पथारतों की फॉर्म गॉर्णमेंट वो उसका बेनिफिट नहीं उठा पाए है और यह अपने आपनी चिंटा का विशा सुप्रिम कोट ने बात को उठाया है और तो सुप्रिम कोट में पहले आधार कर जब वर्डिक्ट आय अवेज नहीं कर पाएं ड्यू तो नॉट हैविंग दा कनेक्टिविटी और आधार कार्ट फॉर्म राशनकार्ट ठीक है यह सारी चीजें है ठीक है इसमें देखो एक और पॉबलम क्या जाती है ना कि आधार कार्ट में जैसे फिंगर्स होते हैं फिंगर्स आपके अच्छे माहूल में रहते हो तो तुम्हें यह चीज नहीं पता होगी बट जो लोग लेबर लोग होते हैं जो मजदूरी करते हैं जो मेहनत करते हैं उनका फिंगर्स दीखेगा उनका फिंगर्स जो है वो खिस जाते हैं उसके वजह से फिर उनके थम इंप्रेशन भी काम कर दें तो इस चीज़ को भी राइटर नहीं पर रखा हुआ है कि भीया अगर कोई इस टेक्निकल्टीस के वज़े से नहीं चीज़ा प्राप्ट कर पा रहा है कि उसके थर्म इंप्रेशन मैच नहीं कर रहे हैं या ऐसा नहीं हो रहा है तो यह सब कितनी गलत बात है में देख के अंदर उजागत करने की कोशिश करे रहे हैं कि अधार का जो यह नंबर वाला सिस्टम है ना यह काफी गलत तरीके से चीजों का आगे बढ़ा रहा है और इस पर कुछ स्टम उठाने की जरूरत है क्योंकि आगर सिर्फ इसके वज़े से आप किसी को भंचित रख रहे हो इतनी अच्छी स्कीमों से या फिर जो भी आपने स्कीम बनाई है तो वह गलत चीज़ थीक है तो यह सारी चीज़ है कि अगरे आगे थीक है चलिए इसके बाद देखो अगला आटिकल जो है आपका वो है फॉरर रीसेट क्या आटिकल है यह बात करता है यूएस और चाइना के रिलेशन के बारे में थोड़ा सा इसको भी देख लेते हैं इसमें देखो अभी क्या है इसमें यह है कि चाइना यूएस की नीच मे बागे बढ़ने वाले हैं तो एक बात यहां पर लिखी हुई है कि आपके रिप्रेजन की मीटिंग होने वाली है बेट्विन यूएस सेकेटरी स्केट एंटोनिक बिंकन एंड याइन जीन की सी सीपी पॉलेटर में वार्वार वज़ा कोई भी है महां के लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव और चाइना की रिप्रेजेंटेटिव मिलें ठीक है तो अलास्का मिन की मिटिंग चल रही है तो काफी सारे इंप्वर्टेंट मुद्दों के ऊपर यहां पर कुश्चन पर बात होगी और वैसा तो इस तरीके के करी टोडर हमने पहले पी डिसकस कि है वह था कि क्या बाइडन साब की आने के बाद चाइने से रिलेशन अच्छे हो जाएंगे तो ऐसा नहीं है देखो जो डोनाल्ड टरंप नी किया वही पॉलिसी बाइडन साब बे आगे बढ़ाएंगे बसे होस्टाइल अप्रोच भी रखेंगे तो डिप्लोमेटिक तरी है पहली चीज और दूसरा पर दिलतरिये का भी उस कर रहा है तो आप प्रॉब्लम क्या देखो चाइना से क्या बात करेगा यूएस यूएस उठाएगा मुद्दा की जो आप फिर्मन डाइक वालेशन कर रहे हो अपने अपने जापान के साथ जो बॉटर रिशू छेड़ पर आपकर कुछ मामला हो जिसके बज़े से यह हुआ हो चाइना ने छुपाया है तो उसके बाद चाइना ने उस्ट्रेलय को प्रेशर डाल दिया तो कि भाई आप तो यही प्रॉब्लम है तो यह साही चीज देखने पो मिल रही है तो यह सारी युएस बढ़ाएगा तक बवाल हुआ था यह हटा हो हम पर सेंक्शन सब्सक्राइब उसके रावा जो चानले चानलेट था चानल हो गया था उसको चानलो कर रहाए जाए तिस सारी बाते जो इस आटिकल में लिखे हुई है और इसको आप पड़ सकते हैं अगला आटिकल जो है यूज है मैं आपको को बोला बाइंदू ने डाउनलोड करने वाला फेज का ऑप्शन हटा दिया था इसलिए मैंने फोटो ले लेके चिपकाई है इस पर आज ही है वो कुछ टेखनी के वेबसाइट पर सुप्रीम कोड़ यह प्ली अगेंस से लॉफ एलेक्टोरल बॉंड्स पहले तो देखो आँगा कि एलेक्टोरल बॉंड्स होते क्या है ठीक है मैं समझाओंगा पर पहले बाब पढ़ लेते हैं इलेक्टोरल बॉंड्स क्या होते हैं यह डोनर्स को अलाउ करते हैं कि यह फोलिटिकल पार्टीज को पैसा दे सकें बैंक को ऐजे इंटरमिडिटरी मानते हुए की इलेक्टोरल बॉंड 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 रॉपे से लेके एक करोड तर के लेक्टोरल बॉंड्स खरी सकते हो और सबसे इंपोर्टिन्ची जिसने दिया है उसका नाम इसमें नहीं होगा ठीक है होता क्या है सिंपल ऐसे पहले समझ दो पहले समझ दो पर पढ़ता हूं मैं जिसे मांग लों कि कोई प्रटिकल पाटी है के के टीस इस प्रटिकल पाटी को आपने की मुझे हजार रुपे देंगे तो क्या सिस्टम ऐसे आपको इसके लिए बैंक में जाना पड़ेगा और प्रभी कि specific bank ते इसका नवा मुझे comment section में बताईए इस specific bank पर आप जाएंगे आप यहां पर 1000 रुपे देंगे आप बोलेंगे मुझे फला party को electoral bond देना है मुझे पैसे देने हैं तो आप bank को 1000 रुपे देंगे आपको इसके बदले में electoral bond मिलेगा क्या मिलेगा electoral bond यह electoral bond जो है आप इस KKP party के office में जाकी KPP party को दे देंगे फिर यह KPP party के बदले bank आएंगे electoral bond देंगे उसके बदले में इनके account में पैसा आजाएगा बात समझ में आया यह क्या होता है यह electoral bond का system होता है यह bank को कौन था जल्दी बताओ और इस this specific bank जहां पर यह पैसा दिया जाता है यह कौन सा specific bank के जहां में पैसा दिया जाता है कोई भी commentation में नहीं बता रहा है यह बड़े दुर्भागे फून बात है आप लोगों को में एक मिनिट दिता हूं करता हूं में भी आप बता दो eligibility क्या है तो as per the provisions of the scheme electoral bonds may be purchased by a citizen of India और entities incorporated or established in India a person being individual can buy electoral bonds either singly jointly with other individuals only the registered political parties which have secured not less than 1% of the votes pulled in the last looks of high elections or the state legislative assembly are eligible to receive the electoral bonds ठीक है इसाई चीज समझ में आई अब यहां पर news क्या है news देखो मामला क्या है नहीं कि इसमें जो टेई का नाम नहीं बताया जाता है इससे क्या होता है इससे यह होता है कि मांगो तुमने electoral bond के नाम पर तुमने किसी को एक करवर रुपे देदिये किसी पार्टी को अब वो पार्टी जब करको सक्ता में आएगी तो वो फिर आपको फेवर लोटाएगी कि नहीं लोटाएगी है ना तो जब वो फेवर लोटाएगी तो कैसे लोटाएगी आपको बिजनेस अप्रशनिटी ज्यादा देगी आपको गवर्मेंट में जो भी टेंडर्स हैं या कुछ भी ऐसे चीज़ होंगी वो काम देगी आपका थोड़ा सा फाइडा कर देगी तो यह चीज रोगने के पशांट हुशन साहब ने केस डाल दिया है सुप्रीम कोड के अंतर और उसी का माम लाए कि सुप्रीम कोड जो है इसके केस में प्ली सुनने वाली है ठीक है क्लियर हुई बाद बैंक का नाम अभी तक आप मेंसे किसी ने नहीं बताया बैरी गुड सभी ने बता दिया एक बाई ने लिका है वर्ड बैंक तो मेरे भाई वर्ड बैंक अंसर नहीं है SBI है State Bank of India सिर्फ SBI जाके ही आप पैसा सब्मिट करके इलेक्टरल बॉंड इशू करा सकते हो किसी भी वर्टिकल पार्टी को देने के लिए इसके बाद देखो अगला आटिकल है इंडिया है अश् में शिलंका चाता है कि भारत इनका सपोर्ट करें नितिनगर्दकरी साहब ने कहा है कि जो उतने भी टोल हैं हमारे कंट्री के अंदर वो अगले एक साल के हमदर हट जाएंगे GPS टेक्नोलोजी का यूज करके टोल काटा जाएगा इसके अलावे इन्होंने यह भी स्क्रैपि सब्दाबी वड़ी चाहेगी सारी सिभल में इसके पर आफजिंग तो आफजि wa में चाल रहे होई है उसको रचिया में हो स्ट किया है अफगानिस्तान थस्गी की बात घर अप देगे आफट पता है यूच जाना चाहरा है तो वहां का की जो ग würden कै데ー वहां पर तालिबां और सरकार के उपर शुड के चला जाएगा तो फिर फिटर में वही देखने को मिलेगा जो पहले देखने को मिला था कि अफगानिस्तान पर तादीबान का साशन हो जाएगा और कालीबान जो है वह स्वड़ा सा शरियत लौ चलाएगा वहां पर फिर वुमेंस के पास राइट लिएक और फिर और एक बार फिट से उससारा रिवाइस करेंगे लेकिन उससे पहले कोई डाउट हो को इसमस्चा दो कमेंट सेक्शन में आप लोग बता है बहुत सारे लोग वान्ट के बारे आप एक बार एकस्क्रीन करता हूं आप रहे देखे ही कैसे कोई बंदा है इस कर देखा चाहितके संमझते ही कोशिश करते हैं कि राइटर जो है इस आर्टिकल में क्या बोलने की बाद गर रहे हैं वाद की वर्च्वल मीट होई थी उसके बाद एक टाइंड आफ मैसेज जो है वह कौर्ट के कंट्रीज ने चाइना को दिया और इस पूरे मीट में चाइना के बारे में डारेक्टल को डिसकेशन नहीं हुआ लेकिन इंडारेक्टली यहां पर डिसकेशन हुआ रहे पर बोलत हो सकते हैं सी से क्लाइमिट चेंज हो गया है ना एक हो गया टेकनोलोजी हो गया और एक कोविट नाइंटीन वेक्सीन हो गया तो में मुद्दे तो कौर्ट के यह थे पर एक जो छुपावा मुद्दा था वो चौथा सी था हो क्या था चाइना ठीक है तो अभी देखो जो अलास्का वाली मीट के तो उपर हम नहीं जाएंगी क्योंकि हमने और इस आर्टिकल को डिसकस करते हैं कि इस आर्टिकल में क्या कुछ अलग पॉइंट्स आ ठीक है तो इसमें यह कहा जा रहा है कि देखो इंडिया के गर हम बात करें तो जो का समिट हुआ था उसका में ती नहीं सील का वर्किंग ग्रूप्स का तो आया ही कि भाई कोवी नाइंटिंग में उस साथ को अपिरेट करेंगे क्लाइमिट चेंज में में हम बात करें ही नेखनालोजी के मुद्वे में हम वागी रहें हैं साथी साथ न्टिकल्स इस आतली इंडिया का और वागी गंड़ तो यह बात भी है ठीक है इसके बाद यह सब चीजे तो दिखी हुई है जैसे इसमें 3C को एकस्प्लीन करने आई तर जो पहले 3C हैं वो क्या थे तो पहला जो था वो COVID-19 की वैक्सीन वाला था उसमें इंडिया का बूल होगा हमने देखा दूसरा climate change के लिए अगर इंडिया सब्सक्राइब कर लिया है तो भारत के लिए बहुत अच्छी बात है लेकिन भारत यहां पर यह चीज एकस्पेक्ट कर रहा है कि यूएस ने देखो एक समय में वादा किया था कि वह काफी सारा पैसा इंवेस्ट करेगा solar panel technology को लोगों तक पहुंचाने के लिए छुटी- यह चीज़े हैं तो हमने दो सी के बारे में देखा कि COVID-19 वाला जो सी है उसका भारत का क्या परस्पेक्टिव है प्लाइमेट चींज के लिए भारत का क्या परस्पेक्टिव क्रिटिकल टेकनलोजी तो आप समझी सकते हो कि भाई बलकुल ज़रूरी है हमें टेकनलोजी शे यह सारी चीज़े हैं अब आता है फोर्ट सी फोर्ट सी है क्या चाइना तो अगर आप हिस्ट्री उखा के देखो पुराने कुछ फॉरेंड आप रिलेशन्स देखो या हमारे इंप्लोमेस्टी देखो तो आप एक चीज़े देखो कि भारत जो है वो कभी भी इस तरही ची करने के लिए जड़े तयार नहीं होता था लेकिन इस बार क्वार्ट को काइंड ओफ एक मिलिट्री ग्रूप भी बना दिया गया चारो कंट्रीज जो पार के मेंबर से ऑस्टेलिया जापां इंडिया यूएस सबने मिल्के मिलिट्री एक्ससाइज करी तो यह सारी चीजे जो हैं कहीना के इस चीज को दिखा लिए कि भारत इस बात को समझ रहा है कि जो चाइना है वो हमारे लिए ठ्रैट चाइना जो है वह हमारा परोसी भी है चाइना जो है वह इस चीज को समझा है और वह इसलिए यूएस की फ्लोज आ चुका है तो यह जो फोर्ट सी है चाइ और यह चुप नहीं रहेगा तो इस इस वार्ट इस आर्टिकल इस और अब टीक है कोई डाउट इसमें कोई समस्या नहीं होनी चीए ना क्लियर हुआ चाहिए ठीक है कुछ और इतने में तो प्रॉब्लम नहीं ना कि शुर्यक बढ़ते हैं एएड सोट पोटारिश्चिनेशन की वह चिए करेगा फहरां सबस्वाइब की बढ़ रहा है प्रावलों अब बहुत कम लोगों को अब आप आप देखो तो जीरो पॉइंट वन वन लोगों को पर हंड्रेड में वैक्सिनेशन पोहँच पाया है ठीक है यह एक आखड़ा है तो अब प्रॉब्लम क्या है प्रॉब्लम यह कि कुछ तरीके राइटर में सुझा हैं जिससे आप जो है को बूस्ट कर सकते हो COVID-19 के vaccination को तब से पहला जो एक तरीका सुझा है वो है कि प्राइवेट मार्केट को भी इंटर्डूस कर लो और अब जो है, बैइवेट करो कि इतने रुपए में नहीं र्यूकर Сейчас है, प्राइवेट में मील बेच पाया अर चॉपट्छ पिन उनको भी आलाओ करो, पैवट प्लियर्स को इंट्रिद्यूस करो, कि भाई आप भी आओ, और इस चीज को लगाओ, इसके पास पैसा है, तुछ फिक्स पैस कर दो, वो भाई उस तरीकेस आपने आपको लगवाए, और एक सचाव राइटर ने ये दिया, कि जो ये आपने 50 व पैसे जा रहे हो, देहो, जब आप भी फ्लाइट में बैटना, तो फ्लाइट में जो एर उस्ट्रेश होती है, बार्निंग में बताती है, कि पहले अपना मास्क पहने येगा, तो हमारी गवर्रमिंट को पहले इंशोर कहनना चाहिए, कि पहले भारतियों तक सारे वेक्सिन तो जो इंडिया वैक्सिनेशन प्लान इसको और रश करना पड़ेगा एक इंडिया रश्या की वैक्सीन थी इस पूतनिक उसका काफी अच्छी पीशेंशी सब बता रहे हैं काफी अच्छा हूं चल रहा है तो उसको भी जो है अमर्जंसी उसके रहाओ किया जाए और उसको प्रश्या करने की पर्मीशन मांग देए इन गौर्मेंट मिल जाएगी तो वह भी प्रश्या होने लग जाएगी तो यह सारी बाते हैं आप सभी को करता ही यह उसमें वहीं चीन को ने आपर रहा के लिख ही इसके बाद एगल जो है वह था चेजिंग पीस से रिलेटेड च जो है था हमारा उसी से रिलेटेड आटिकल जो हमने कल एक डिसकस किया था ए युएस का अभी देखो रॉष्या ने प्री दरीते का रहने नीडिसकस किया था रॉष्या ने टीसकाओ सब ही अरेंग्च किये थे यह डोनाद पर अंपने डेडलाइन रखी थी कि यूएस की जो फोर्सेस है वो चली जाएगी अब यूएस चाहता है जी थोड़ाइन बढ़ लाई जो कि एक में तक तो जाना समभब नहीं हो पाएगा पर टालीबान चाहता है कि भाईया आप तो एक में को जाओ कि आपने अग्रिमेंट क्या हुआ है तो यह तो इस आर्टिकल के अंदर चीज़ें हैं लेकिन यह थोड़ाइन सा और इसका थोड़ा सा बेसिक समझ लो आपको पता होगा अफगानिस्तान के अंदर यूएस की फो होना होना तो है नहीं है यहां पर जो समस्य है कुछ अलगी रेवल की प्रॉब्लम है तो अगर हमें आपके कितनी पर हमारी सोल्डर्स को भेजेंगे कितना पैसा खर्च करेंगे तो हम बेस्ट कर रहे हैं तो इसलिए यहां से जाना था ने पूरी कोशिश करी उसके बाद आप बाइडन साथ को भी वहां से लेकर जाना है लेकिन युएस की भी तो इगो यहां पर लगी होई है कैसे लगी होई समझो युएस चला गया और अफगानिस्ता में वापस मानगो सारे वाइलेंस होने लग गया तालिबान ने भाई खुम्राबाश शुरू कर दिया आत इसे तो नहीं जाएं कि वहां पहुत सारी दिक्कत बढ़ी जाए समझ रहे हो तो यह सारी प्रॉब्लम जो है वो सामने है लेकिन अब युएस जाना तो चाही रहा है तो जल्दी जाना चाह रहा है यह कोशिश पूरी करी रहे तो देखते हैं क्या होता है इसमें आगे ले यह हुआ है लेकिन अब जो है युएस जितने भी प्लेयर से उनके बाद पता है कि एक तारीक बहुत जल्दी है और अब यहां पर को ऐसा समझा निकला निये तो जाने का मतलब बनता है अब क्या होगा तालीबान ने धंकी दिये कि अगर यह तो एक तारीक पर नहीं जाओ की अंडर मैं अब यह आटिकल जो है हम नहीं डिकार हुआ है तो उसकी के बारे में यह चलो मान लिया यूटरिधर रही है लेकिन वहाँ पर सरकार पैठार बैठती है तो इतनी पावर तो उनके पर सब्सक्राइब नहीं चलिए बढ़ते आगे तो आज के चुब पहली यूज वो देख लेते हैं इस्टेट रिजॉलूशन ऑन सेंटर लॉज आर फाइन यहां पर देखो वोग्ले साब ने यह कराए कि देखो जैसा भी क्या हो रहा था कि अलग अलग स्टेट की सरकारे जो हैं वो सेंटर गवर्मेंट कोई कानून लाती थी उसके अगेंस्ट में डिसलूशन लिया आती थी करने लेकिन क्या state legislative assembly अपना opinion नहीं रख सकती है क्या ? मतलब यह बता दिया गया है कि भाई A Agra State legislative assembly कोई बिलपास कर रही है अगेंस्ट आफार ऑपिनियwhen तो थीक है करने तो वनका opinion है, मानना ना मानना parliament का काम है, government का काम है, और वैसे भी state legislative assemblies कोई भी तरीके से law path कर ले वो Center government के दौरा जो है parliament के दौरा जो law बनाया हूँ तो से तकावारिज नहीं कर सकते हैं तो यही बात यहां पर लिखे हुए हुई इसके बाद है 5 states account for 80% of new infection भारत में देखो COVID-19 के केसे बढ़ रहे हैं और ये चिंटा का विशा है जल्द से जल्द आप भी अपने घरों में फेरिंट्स को एल्डर लोगों को रैक्षिनेट कराईए इंडो पार्क रिलेशन्शिप अमिंदर साब जो हैं एक अमिंदर जी उन्हों ने ऐसा बूला है कि भारत पाकिस्तान की रिलेशन्स उधारने की बात तो बाद में गरना पहले जो टैररिजम है पाकिस्तान तो उसको सौट आउट गरो फिर बात करना अंचे सुधारने लिए इसको रोका जाए और इसको आगे ना बढ़ाया तो यह यह आपर मुद्द्द है इस पे जो है हाई कोड का क्या पर दिसीजन हो देखा जाएगा इधर मोर टूरिस्ट्स विजिटिंग कश्मीर कश्मीर में देखो पहले फॉरन टूरिस्ट आते थे तो अभी यहां पर आखड़ा है कि भारत के तूरिस्ट जो है अब भारती है लोगों ने जानना शुरू कर अब इनका पोचिंग हो गया है नहीं हुआ है इस इस कंफर्म नहीं है बट गायब तो हैं टाइगर जो है या पता ही होगा आपको पहली बार टाइगर को कंशर्व करने के लिए प्रोचट टाइगर चलाया गया था 1973 में तभी भारत का पहला टाइगर रिजर्व बना था हिसे इनग प्रोचिंग काता है कि अक्रिसीर हुआ और आखिर्ड मैं यहीर यह भी से टो हम्हारे लिए कि डिनका ट्रकों को दोर्च है तो यह सामने वाला पार्टनर्वी हमारे लिए सीरियस है ना तो यह आए हैं भाई मीट करने के लिए आप इस सारी बातों पर डिस्केशन करेंगे इसके अलावा यूएस चायना इस पेड़ेट अलास्का मीट हमने इंटोरियल में देखा यूएस ने इनके ओप लगा है कि भ यूएस चायना इस पेड़ेट अब आपके कोई डाउट सों तो चलिए फिर शुरुवात करते हैं इस आटिकल के अंदर दिली का इतिहास लिखा हुआ है कि किस तरीके से डिली के अंदर जो है वह government आई और क्या पहले से दिली में government थी या फिर बाद में आई क्या था पूरा मसला तो सब कुछ यहां पर लिखा हुआ चलिए फिर शुरुवात करते हैं discussion की तो सबसे पहले यहां पर लिखा हुआ है कि Parliamentary democracy जो है वित अ cabinet form of government इस पार्ट ऑफ दर बिसिक इसके बाद देखो अगर हम बात करें यहां पर बोलते हैं कि जो पहला आर्टिकल है वही यह बोलता है कि इंडिया दैट इस भारत शौल भी यूजिन ऑफ स्टेट्स और उसके बाद देखो जब कॉंस्टूशन बना था तो हमारे देश के अंदर चार टाइप के स्टेट्स बना दिये गए थे एक जिसको नाम दिया गया था पार्ट एबी सी एंडी स्टेट्स ठीक है जिसमें लास्ट दो सी और डी जो थे वह आपके एड्मिस्टर किये जाते थे आपके चीफ कमिशनर एंड लेक्टिन गर्णर जो समय अपॉइंट किये चाते थे उनके द्वारा कि तब बात हो जिए आजादी के बाद जब कॉंस्ट्यूशन हमारा आया था अब अगर हम दिल्ली की बात करें तो दिल्ली ऐस दा नैशनल कैपिटल जो है दिल्ली के ऊपर एक कॉंसेप्ट यही रहता है कि दिल्ली को स्टेट इसले भी ना बनाया जाए क्योंकि दिल्ली जो है वो देश की कैपिटल है इसमें पूरे देश का अधिकार हो जहां यह स्टेट बज जाएगा वहां पर फिर थोड़ा सा स्टेट प्रधान वाला जो एक कॉंसेप्ट होता है ना कि भाई थोड़ा सा स्टिडिजम भी आ जाता है कि हम पहले मराथी है हम पहले बिहारी ह चाहिए हम पहले यूपी के हैं तो वो चीज ना आयै तो इसलिए दिल्ली को हमेशा है वो स्टेट का दरजा देने से सरकारे जो है वो चत्राती है कि उसके पीछे की जो रीजनिंग होती है वह यही होती है कि ऑपर पूरे देश का अधिकार होना चाहिए तो दूसरा देख लॉजिकली जो देश में सरकार आ रही है उसका कंट्रोल होना चे नेशनल कैपिटल के ऊपर तो ये भी एक कारण इसलिए दिल्ली को भी प्रॉपर स्टीटूट का दर्जा नहीं मिलता है तो ये सारी बाते हैं यहां पर राइटर जो है वो स्टार्ट करते हैं इस आर्टिकल को ठीक है अब बढ़ते हैं आगे देखो में चीज़ है कि दिल्ली के अंदर वैसे तो यह आज से नहीं है यह काफी समय से है कि जब भी वहाँ पर अलग-अलग सरकारे आ जाती जब सेंट दिल्ली इसको पार्ट सी स्टेट बनाया गया था मैं आपको बताया जैसे कि A, B, C, D में डिवाइट किया गया था तो स्टार्टिंग में इसको पार्ट सी स्टेट की काटेगरी में डाला गया था और जो पॉपुलेशन है वो 1951 के आसपास 14,00,000 के आसपास थी इसकी चलत सरकार जो है वो बीच में बनी थी नहीं स्टार्टिंग में बनी थी फिर बीच में बॉलिश हो गया था फिर वापस आया था अभी अपने पूरा इतिहास लिखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा ठीक है फिर देखो क्या हुआ जब पावर टसल होने लगी अपन बहुत किया गया और सिर्फ दो कैटेगरीज रखी एक स्टेट एंड यूनियन टेरिटरिस ठीक है और फिर दिल्ली की जो चीजें है वो वापस प्राने उस पर चली गई और फिर जो है दिल्ली को यूनियन टेरिटरी का दज्जा मिल गया और इसको आड्मिस्टर किया जाने लग यह ऐसे चीज़े जब सुनने को मिली तब आया दिल्ली आइडिमिस्टेशन एक 1966 जो यह कहता था कि मेट्रो पॉलिटिक मेट्रो पॉलिटियन काउंसिल बनाओ 56 सेलेक्टेड मेंबर्स की और यह लोग जो है यह अपने कुछ फैसले लेते रहेंगे कुछ चुनिंदा सब्जेक्ट्स के ऊपर लेकिन चीज़ें यहां पर भी नहीं चली फिर से लोगों की डिमांड जो है वो स् कमीटी 1987 में बनाई गई और उन्होंने अपना जो रिकमेंडेशन है वो सब्मिट किया 1989 में कमिटी का रिकमेंडेशन जो है वो यह आया कि डिलि को यूनिटेट्री की तरह ही रहने दिया जाए लेकिन डिलि के अंदर जो है वो यह करा जा सकता है कि लेसलेटिव एसेम्बल वेल डेरिटरी ओफ डेली जीन सीटी एक्ट 1991 और जिसके अंदर यह सारी चीजें जो आज की डेटर में हम देखते हैं वह देखने को मिली फिर यह सारी चीजें हैं लेकिन अब मामला क्या है कि मतलब अगर आप 1991 से लेके आज के बीच में देख लो तो ऐसा निये कि दिल्ली assembly के अंदर ऐसा नहीं हुआ है कभी कि जो दिल्ली government है वो दूसरी सत्ता में है और जो center government है वो दूसरी है ऐसा पहले भी हुआ है और यह problems जो है वो देखने को मिलती है power tussle जो है वो देखने को मिलती है आपको याद होगा कि पिछली बार तो court में भी मामला गया था जब दिल करने के बाद देखो basically होगा गयाना कि दिल्ली सरकार कोई भी फैसला लेगी तो उसको पहले LG से permission लेना होगा मतलब simple language मैंने आपको बता दिया है कि यह bill करना क्या चारा है मतलब दिल्ली सरकार के पास कोई power जादा बचेगी नहीं most of the function जो है उन्हें lieutenant governor के permission से करना तो फिर यहां पर समस्या का सामना करना पड़ेगा दिल्ली सरकार को तो यह kind of ज्यादा पावर जो है वो आटोनॉमी दे दी गई है LG को ओवर दिल्ली गवर्मेंट अब इसमें देखो जो कुछ जानकार है वो यह कहते हैं कि दिल्ली गवर्मेंट जो है भईया यह डेमोक् जो है वो क्रेट हो रही है वैसे तो अगर आप देखें तो पास्ट में सॉलूशन तो इसका निकालना बनता था क्योंकि फ्यूचर में फिर ऐसा होगा कभी कि दिल्ली में को दूसरी सरकार होगी और और सेंटर गवर्मेंट को दूसरी होगी तो चलिए ठीक इसका लोग भी इसको किटिसाइज कर रहे हैं बट देन कुछ लोग इसका फिर फेवर भी कर रहे हैं अलग अलग उपीनियन सबके होते हैं बाकि अब यह देखते हैं कि अगर ऐसा कुछ होता है तो कोट इसको क्या कहती है कोट इसको माने ठराती है कि नहीं ठराती है यह एक तो शेर कर दो, नहीं लगे तो मत करो, इतना तो करी सकते हो आप लो, है ना, इसके बाद देखो अगला आटिकल जो है, वो free and open करके आटिकल आया है, ये US Secretary of Defense जो है, इनका नाम है L. Lloyd Austin, है ना, अब भी हमने एक दिन न्यूस में भी देखा था कि भारत आया है ये, तो भारत आने से पहले ये अफगानिस्तान में भी रुख गए थे, ये एक सर्प्राइज इनकी विजिट थी अफगानिस्तान की, जो कि ये पहले से pre-planned नहीं था, और ये आटिकल जो है, बिसिकली ये बात करता है, कि ऑस्टेन जब भारत आये, तब क्या-क्या बादचीत सामने आ जाए, लेकिन आपको पता है कि जो यूएस है, उसने तो डिसाइड कर रखाई कि हमें तो अफगानिस्तान से जाना है, और उसमें वो काफी हद तक पाकिस्तान की भी मदद ले रहा है, एक चीज और है कि देखिए, यूएस ने एक डेडलाइन दी थी, कि हम 1st of May तक जो है हमारी forces को अफगानिस्तान से ले जाएंगे, अब इस पर भी विचार चल रहा है कि क्या 1st of May में ऐसा कर देना चाहिए कि नहीं है भी थोड़ा और समय लेना चाहिए, तो यह सब एक तो मुद्दा था जिस पर काफी बारतलाब कोई, दूसरा एक मुद्दा है काटसा का, का कि आपको पता है कि इंडिया ने जो है, डिसाइड किया था कि वह S-400 मिसाइल सिस्टम पर्चेस करेगा कहां से, रशिया से, तो अब ऑस्टिन ने तो यह कहा है कि भया इंडरेटली जो बात आई है, वह यह आई है कि अभी तो डिलेवरी ली नहीं है आपने, पर डिलेवर आपने यहां चीजे कंटीन रखे और इंडिया को चिंता व्या दे हैं are you, मैं रहे हो, अइस ठी canट्री में हो तो फिर is चीजे जो है आप यह पर आपने यह चीजे रखीने रख़ी yell Whis. तो यह भी ऑस्टेन साब में सामने रखा है एक और यहां पर देखो चाइना का नाम तो नहीं लिया गया है क्योंकि चाइना और इंडिया की बॉर्डर इशु उसको बाइलेटरल इशु मानते हैं चाइना इंडिया लगब लगब दोनों ही पर इंडारेक्ली यहां पर चाइ किया था एक नया जल्दी समिट होई थी और अफगानिस्तान में भारत जो है देखो यहां की गवर्मेंट को बहुत जादा सपोर्ट करता है ठीक है भारत ने काफी जादा कंस्ट्रक्शन भी करा हुआ है तालिबान को हम इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि आपको पता है कि त तालिबान अगर सत्ता में आएगा तो पाकिस्तान की टेरेटेश्टों की मदद कर सकता है अफगानिस्तान की जमीन को यूज करने के लिए अगेंस्ट इंडिया तो इंडिया को यह प्रावल्म हमेशा रही थी तालिबान से लेकिन अभी हमने एक जो चेंज किया है हमारे foreign policy के अंदर वो यह किया है कि पहले जो है वो इंडिया तालिबान के साथ बातचीत में भी indulge नहीं होता था लेकिन अब जो है भारत भी तालिबान के साथ बातचीत में indulge हो जाता है क्योंकि अगर future में तालिबान ही आगया अफगानिस्तान में तब फिर हमें यहां पर जरूरत पड़ेगी एक कम्यूकेशन चैनल होने की तालिबान से तो इसलिए इंडिया ने यह अभी जल्दी शुरू किया है यह काफी पहले से जानकाल लोग जो है वो यह कहते थे वो चाहते थे कि भारत जो है वो इस चीज में इंडेल हो भारत जो है वो तालिबान से बात-चीर करे और तालिबान किसा तंपरक में रहे और फाइनली जो है भारत ने इस चीज के ऊपर किया ह्या ओ आगे बढ़ते IGHकील जो है The way forward strategically आया है में मार के 2010 की अगर आप लास्ट टाइम बात कर तो 2010 में जो लास्ट आपके military commander थे उन्होंने सेनी democracy लाने की कोशिश करी थे और उसके बाद यह जो election election हो थे सत्ता आई थी पर problem क्या हो रही है इससे पहले भी देखो इस तरही की की चीजे मैमार के आर्मी के द्वारा किया गया है जनता कूप वहां पर देखने को मिला है लेकिन यह फर्स टाइम ऐसा हो रहा है कि यहां की जो military है अब वह इस प्रोटेस्ट को जो मैमार में हो रहा है अगेंस दिस जनता कूप उसे कुचलने में मतलब कह सकते हो आपकी खड़ी नहीं उतर पारी उसको शांत नहीं करा पारी इससे पहले जब भी इस तरही की चीजें होती थी तो प्रोटेस्ट होता था तो जो जनता कूप होती थी जो होती थी वह मामले को शांत कर देती थी लेकिन अब यह पहली बार ऐसा देखने को मिला है कि जो जनता रूल आया है इसके अगेंस्ट में लोग जो हैं वह बिल्कुल सड़क पर उतर आये हैं और थमने का नाम ही नहीं ले रही है चीजे मतलब चाहे मिलिटरी ने भी कितने लोगों को मार दिया है वहाँ पर भी हम एक दिन आर्टिकल पढ़ रहे थी कितना लिखी हुई है कि क्या वे फॉरवर्ड है और जहां तक बात करी जाए मिलिटरी की मिलिटरी को ऐसा लगा होगा कि चीजों को कुचल के हम बापस अत्ता में काभिश हो जाएंगे लेकिन अब यह मामला जो है शान्त होने का नाम ही नहीं ले रहा है अब इंटरनेशनल प्र सब्सक्राइब करें मेरे भाई इसको क्या बढ़ना है तो में यह तो लिखा ही रहेगा ना पीडिफ में पढ़ लेना समझो अभी ठीक है और जज़ेस क्लोस्ट प्रोप्स एंडा बार्स ओमरेटा यह आटिकल क्या है देखो अभी चौबिस एप्रेल 2021 को जस्टेस एनवी जस्टेस एनवी रमाना यह नाम याद रतुल आव यह नाम बहुत सुनना है क्योंकि ही इस गोइंग टो भी अवर नेक्स चीफ जस्टेस अफ इंडिया पॉबबली और अभी आटिकल क्या आया है देखो यह आटिकल यह आया हुआ है अपन जहां इस भी है आटिकल लेगन ठीक है कुछ अच्छे पॉइंट्स भी है सामने इस आटिकल के अंदर जो राइटर हैं वो चिंता यह व्यक्त कर रही है कि यह जो जस्टेस आपके एनवी रमाना सहाब हैं इनके ऊपर ही रेड़ी साहब जो आंत्रदेश के चीफ मिनिस्टर थे उन्होंने लेटर लिखा था जब सुप्रीम कोट को तो उसमें इनका नाम भी लिखा था कि इन्होंने काफी इंटरफेर किया वहां की स्टेट गवर्मेंट के फैसले के अंदर और किस तरीके से हाई कोट में फेवरेवल बैंचेस को बैठा है ऐसे लेटर में जो रेड़ी सुप्रीम कोट में चलेगा तो उसमें भी यही रिसाइट करेंगी कौन सुनेगा कौन नी सुनेगा आप गगोई साफ वाला याद कर लो जब सेक्सुल एलिगेशन लगेते उनके उपर तो उन्होंने खुद ही प्रिसाइट कर लिया था वह वहाला पुरा मैटर तो कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर राइटर जो है वह चिंता यह वैक्त कर रही है कि कोई तरीका ऐसा होना चाहिए व्यार लिविंग ए डेमोक्रिसी कि अगर यह फेक है अगर यह सारे चार्जे मतलब इनके उपर जो एलिगेशन लगाए गए हैं रिडडी साब के द्वारा वो फे लेगा लेकिन जो टूप पॉसिबल आउटकम्स के यहाँ पर राइटर बात करती है वह यही करती है कि एक तो यह तो यह होगा कि भाई रिडडी साब किया इसमें कंटेंट की चलेगी कि भाई आपने जुडिश्री के मामले में इंटर्फिर करने ही कोशिश करी आप कंटे आया तो यह हो सकता है कि भाई जो डिडडी साब है वह बात सही कह रहे हूं तो अब यह चीजे कैसे क्लियर होंगे जब यह खुड चीप जस्टिस ऑफ इंडिया बन जाएंगे तो यहां पर आई टर्य बोल रहे है को सिस्टम होना चीए को तरीका होना चीए जिसके थू ज कोवी शील्ड से सेंटर गॉर्मेंट सेंटर गॉर्मेंट ने कहा है कि कोवी शील्ड वैक्सिन जो है वह ज्यादा इफिशेंट तब होगी जब पहली और दूसरी डोस के बीच में ज्यादा गैप कर दिया जाए तो six to six to eight weeks का गैप रखने की बात यहां पर करी गई है तो अगर कोई वन डे एक्जाम देता है तो आप जरूर पढ़ लीजेगा वन डे एक्जाम लाइक एससी बैंकिंग इन समने ऐसे कुशन सा जाते हैं तो नेशनल अवार्ड में देखो बेस्ट फीचर फिल्म मिली है तो पढ़ लोबस ऐसे है ना सिम्हन करके यह मल्यालम फिल् अब देखी है आप दी देखी है तो इनको यहां पर बेस्ट एक्टर का वाड मिला है इसी तरह के से काफी सारे वाड मिलें बट दा इंग इस कि यूपेसी जो है नेशनल अवार्ड पर कुश्चन नहीं पूछती है नहीं पूछती है नहीं तक कर्यों मैंने देखा है पर यह वन डे एक्जामस पर कुश्चन ऐसे आ जाते हैं तो थोड़ा ध्यान रखिएगा ठीक है और मनुझ बाचपई साब को भी पैस्ट एक्टर का वाड मिला है तो धनूश और मनुझ बाचपई दोनों लोगों को मिला है 67 नेशनल फिल्म फैरी आवाड था ठीक है तो यह पर पहुंचे थे जब सीज फायर वाला एग्रिमेंट हुआ और इम्रान खान को आपने मारा एरिस्पेस दिया यूज करने के लिए तो अभी क्या देखने को मिल रहा है सुनने में ऐसा आरा रिपोर्ट का ऐसा मानना है कि यह जो बैक चैनल टॉक्स हुईती है इंडिया प अगर यहां पर यह ने बैक चैनल में काफे अच्छा काम किया है अगर इंडिया पाकिस्तान के बीच में चीजे जो है वो मतलब सॉल हो जाएं तो इस अच्छी कोई चीज नहीं है ठीक है एक मेरा आज आपका आप लोगों के लिए कोश्चन इस आर्टिकल में उसका जिक्र भी है रैट्स करके एक और्गनाजेशन है रीजनल एंट आज बात यह है कि बड़ी अच्छी है जरूरत थी इसकी लेकिन करते हैं कि दीखो अभी कुछ समय पहले 2019 में अपने मोटल वही कर अमेंड्मेंट एक लाया था खुछ अमेंड्मेंड के ये मोटल भही कर अदर अब आपने अमेंड्मेंड मेंट कर दिये सब कुछ ठीक था लेकिन काफी सारे स्टेट्स ने आपका साथ नहीं दिया उन्होंने कहा कि भीया वह आपके साथ इस लिश्यान पर खड़े नहीं है और काफी सारे स्टेट्स का यह देखने को मिला कि उन्होंने जो है वह इंप्लिमेंट नहीं करने दिया तो यह जो समस्या है यह फ्यूचर में भी म कर दिये जाएंगे एक बात ये थी और दूसरा ये था कि green tax जो है वो implement किया जाएगा ऐसी बहुत सारी चीछे जो है देखने को मिली थी ठीक है इसमें देखो क्या है नियम यह कि भई 15 से 20 साल के अंदर जो भी पुरानी गाड़ी हो चुकी होंगी उसको स्क्राप कर दिया जाएगा और उन लोगों को नए गाड़ी खरेदने के लिए सबसीडी भी दी जाएगी अब यहां पर देखो यह कुश्चन यह भी आता है कि 15 से 20 साल पुरानी गाड़ी है भारत में ऐसे तो काफी सारी चल रही है आज कल क्या होता है न जो जो जनता है या पर देखों कि अनके आप आप कहते हो ठीक है तो क्या आप जैसे एक लाक की गाड़ी है भाइ किसी मंदें सेकेंड थाटन गाड़ी एक लाग में खरीदी अब आप इसको स्कुराब करें कि क्या नहीं गाड़ी एक लाक में थोड़ों दिलाओगे अब इतना भी सबस्डिय जो छे लाक की गाड़ी है पांच में दिलाद होगे साड़े चाल में दिलाद होगे मतलब इस स्यादा क्या कर पाऊगे तो यह हर कोई नहीं चाहेगा ना इसके यही चीज़े खरीदना तो यह अपने आप में डिफिकल्ट सिच्वेशन है प्लस फिर स्टेट गवर्मेंट कितना कॉप्रेट करती है यह भी एक समस्या है देखो में इसाची इंपलीमेंट हो जाएंगी लेकिन छोटे शेहरों में यह चीज़े इंपलीमेंट नहीं हो पाएंगी दिली में देखो क्या होता है ने दिली में दस साल कर दी गई थी किसी भी गाड़ी का जो टाम फिर देखो heavy commercial vehicle जैसे कि ट्रक हो गए बस हो गई अब भाई इसका जो बंदा है वो 30-40 लाग रुपए खर्च करके एक गाड़ी बनाता है अब आप इसको कितने भी subsidy दोगे इसकी गाड़ी scrap करके तो क्या वो 25 लाग फिर से कर्था करके तुरन नहीं गाड़ी ले पाएगा त उससे भी उजागर करने के लिए फिर उससे भी बचाने के लिए ये policy लाई गई है ये तो अपने आप में एक बात ही है साथी साथ देखो electronic vehicles के segment के उपर भी shift होना है दीरे-दीरे fossil fuel driven vehicles को छोड़ना है तो ये भी अच्छी कोशिश है प्रियास है बट कितना जल्दी ये ची आपकी जो policy है बहुत अच्छी है और समय की demand भी थी आपको ये बहुत सही समय पर लाएं है लेकिन जो इसका implementation level है न वो एक चिंता जनक विशा है कि आप इसको implement जो है वो किस तरीके से करने वाले हैं जो कि support जो है वो state government का तो मिलने का ना सही chances है फिर देखो क्या है doubling down on a resilient India यह वाला article जो है इसको भी discuss करते हैं यह article basically देखो बात करता है कि भारत में जो है with time धीरे-धीरे आप देखते हो कि भारत में आप यह देखते हो धीरे-धीरे कि जो आपके foreign companies है जो बड़ी-बड़ी foreign organizations है they are willing to invest money in our country और काफी सारी बड़े-बड़े organizations को यह लोग पैसा दे रहे हैं भारत के अंदर invest कर रहे हैं तो क्या कारण है कि यह लोग पैसा भारत में लगाना चाहरे हैं मतलब कुछ तो उनको भारत में दिख रहा होगा न तो उसी को राइटर इस article में बताने की कोशिश करते हैं और उसी को राइटर यहां पर बताएंगे कि कुछ major चार कार कुछ दिन पहले कि कौन कौन सी कंपनी में इन्होंने पैसा लगाया है काफी news में रहता है कि बैंगलोर की फला कंपनी में लगा दिया जियो के साथ अभी facebook की deal होई आपको पता ही होगा तो यह सारी चीजे जो हैं यह तो हो रही हैं विल्कुल नो डाउट तो यृ क्यों हो कंपनीज उनको लगता है यह कैल को यूएस जो है वो चाइना के ऊपर कुछ एग्रेसिव एक्षन ना ले ले और अगर हम चाइना में ज्यादा इन्वेस्ट करेंगे तो फिर हम पर ही नुक्सान हो जाएगा तो चाइना के बाद फिर उतनी पॉपॉलेशन से उनको इंडिया में दिखती है तो फिर वो इंडिया की तरफ सोचते हैं है ना तो आप चलो देखते हैं सबसे पहला जो कारण है वो बताएगा शीर देमोग्राफिक्स मतलब सिंपल है पॉपॉलेशन भारत में इतनी है तो इसके वज़े से काफी लोग अट्रेक्ट होते हैं इसकी तरफ दूसरा है जीओ पॉलेटिक्स उस चायना वाला इशू कल को ऊएस को हार्ष एक्षन ले ले चायना को यूस का गेंश्ट में हार्ष एक्षन ले ले तो फिर इंग इसा प्रोब्लम में आ देंगे तो इसलिए वो लोग चाहन रहे हैं फोड़ा सेफ सायड में जाना तीसरा है डिजिटल कनेक्टिविटी जो डिजिटल कनेक्टिविटी भारत में वो तो बढ़ी है अफकॉर साथ सो मिलियन इंडियन के आज पर आची देट में इंटरनेट है लेकिन जिनके पास नहीं है वो है 500 मिलियन तो यह अपने आप में बहुत बड़ा मार्केट इतना लोगों के जनसंख्या नहीं होती किसी कंट्री में तो यह 500 मिलियन को भी अट्रेट करना चाहेंगे यह बड़े-बड़े चाहेंट और यह चाहते हैं कि ऐसे जग़ों पर इन्वेस्ट किया जिससे कि यह 500 मिलियन जो हैं यह भी उसमें कवर हो जाएं इसके बाद क्या है न बावजूद उसके भी काफी हद तक ही जे कंट्रोल में थी प्लस अभी एक्टिविटी भी शुरू कर दी गई है एक्सिनेशन प्रोग्राम से पहले ही तो यह सब अपने आप में एक मतलब एक अच्छा स्टेप था भारत की सरकार का जो देखने में मिला तो यही सब कुछ कारण से जिसके वज़े से राइटर को लगता है कि लोग जो है भारत में पैसा इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं फिर लास में एक आडिटोरियल आया है राइजिंग पोवर्टी यह आर्टिकल कहता है कि भाई भारत में गरीबी बढ़ाई है तो किस तरीके से बढ़ाई है इसका सिम्पल सी बात है गरीबी बढ़ाने के पीछे बहुत बड़ा बिसिक जो रीजन रहा है वो रहा है कोविद 19 में जॉब जाना कोविद 19 में इंकम ना आना और इसके वज़े से चीज़े देखने को मिली है हुआ कि जो मिडिल क्लास है जो लोग क्लास में चला गिए लोगर क्लास तो बिल्कुल गरीब तब का बनी गया, बहुत सारे लोग, सब नहीं, कुछ लोग, तो इसके होज़े से काफी प्रॉब्लम्स रिखने को मिली, और उसी के कुछ आंकरे यहां पे लिखे होगे, तो आप देख सकते हैं, अगला अगला अटकिल है, इरान डील कु क्योटी काउंसिल के पर्मेंट मेंबर्स कौन है बाई बताओ, एक कौन है यह जर्मनी है, JCPOI मतलब Joint Comprehensive Plan of Action, था क्या इसमें यह था कि इरान जो है वो यूरेंजियम इंडिच्मेंट नहीं करेगा, या फिर मैं कहूं नूकलियर बाम्स नहीं बनाएगा, और उसके पर से जो फ्रेंट्स कंट्री थी जैसे कि इंडिया और अदर्स उनको भी कहा कि भाई आप पी जो हैं से ट्रेडवेट मत करिये, फिर आपको पूरा मामला ही पता है कि कैसे कासिम सुलिवानी वाला इंसिलेंट हुआ, कैसे द्रोन शुट आउट वाला मामला हुआ, फिर हमने एक चित देखी कि बाइडन साब सत्ता में आये हैं, तो पुरे विश्व को उमीर है कि बाइडन साब जो है, वो इरान नुकलियर दील को फिर से ट्रैक पर ले आएंगे, और काफी समय हो चुका है, वैसे तो अभी थंडे बस्ते में चल रही है चीज़ें, और तो बाइडन सा करेगा, तब ही चीज़े आगे संपन हो पाएंगे, तरवाइस वो काफी डिफिकल्टीज रिखने को मिलेंगी, फिर क्या है मैमार बॉर्डर शट अमिर स्टीन सोवर रिफ्यूजी क्राइसिस, आपको पता है कि मैमार के अंदर जो है, वो मिलिटरी कूप चल रहा है, उसक बॉर्डर सील करा दिया गया है सेंटर कवर्मेंट के द्वारा, फिर यहां पर देखो एक आपके IPS थे, उन्होंने परमबीर सिंग जी उन्होंने चार्ज लगाये थे, उन्होंने कंप्रेन करी है ठाकरे साब को रिगार्डिंग देर होम मिनिस्टर, उसी पे शरत्मवार ज उसे चिछका दान प्रदान करना, जैसे कि चावल के बदले में राइस, राइस के बदले में गेहूं ले लेना, ठीक है, तो यह क्या था बाटर सिस्टम पहले होता था, तो अभी यहां पर देखने को मिल रहा है कि चछतिसगर की एक ट्राइब है, जो महुआ फ्लॉवर्स का सील करके आंद्रप्रदेश में अपनी घर के लिए चावल और नमक जो है वो लेके जा रही है, यह जो कम्यूटी है, यह बिलॉंग करती है, फ्रॉम मुर्दिगम एरियाज और मुरिया ट्राइबल वूमेन है यह, बांदा मुर्दिगरम एरियाज, नकसलिट सुकमा री तो वापस से हम यूएस से अलग हो जाएंगे, नहीं, अब यूएस को हमने का इंड ओफ एक बहुती क्लोस टाइस बनाए हैं डॉनाल ट्रम के साथ, तो राइटर के यह मनना है कि बाइडन साथ के समय में भी वो चीज जो है, वो आगे बनने वाली है, इसके बाद देखो लाइटर जो हैं वो बताते हैं कि बाइडञ जी का जो एक अपना एक स्टैंस रहेगा, वो क्वार्ट के लिए सेम रहेगा, कवार्ट को फोकस करेंगे, क्वार्ट को आगे बढ़ाना идет कोशिक और जापान उस्टीलिया जो एक्शीर कोशिक करेंगे, चारो और समझे मिलक इसमें कोई चेंज होनी की बात नहीं है इसके बाद राइटर जो है वो बोलते हैं कि देखो चाइना का जो अग्रेशन था लाइन ओफ एक्च्वल कंट्रोल के आज पास जो 2020 में इंडिया और यूएस को पास लेके आया चाइना के देखो क्या हुआ जब बॉर्डर डिस्प किया हमारे साथ उसके बाद इंडिया ने जो है वो यूएस को सपोर्ट करना शुरू कर दिया और इंडिया जो है वो यूएस के थोड़ा सा क्लोस चला गया और यह चीज रश्या को भी पसंद नहीं आई रश्या भी हमारे टैडिशनल पार्टनर है और वही रश्या जो है traditional relation है और काफी समय से चले आ रहे हैं ठीक है इसके बाद देखो अगर हम Delhi की बात करें तो यह जो LAC पर हुआ था इसी के चलते हुए मालबार exercise को Quad में कराया गया था वहना इससे पहले जो है और चाइना को हलके में लेनी की गलती है भारत दुबारा नहीं कर सकता है जब 1962 में वार हुए थे उस समय भी नहरू जी जब हैं वह यह सोच के बैठे थे कि चाइना वार और नहीं करेगा हमारा मित्र हमारा यह लेकिन चाइना ने भारत के उपर हमला कर दिया था तो यह विए जो अभी परजेंट भारती सरकार वो ही उप जादा बोलती नहीं है और काफी जगाहों पर ऐसे इंस्टेंस पर नाम आता है कि हमने वालेशन हो रहा है प्रेंड गर्वर्मेंट तो ऐसे केसे में कह रहे हैं राइटर कि बाइडन जी जो है या पिर जो जो कमला है जी जी जो हैं यह लोग विया इसके अगेंस में बोल सकते हैं क्योंकि इन लोगों की तो पॉलिसी ही रही है कि हम नहीं होने देंगे तो वहाँ पे फिर इंडिया युएस के रिलेशन में थोड़े से खटास आ सकती है एक और पॉबलब फ्यूचर में देखने को ही मिल सकती कि ज हमारे दुश्मन कंट्री के साथ ट्रेट करेंगे तो आपको हमसे भी सेंक्शन्स धेलने बढ़ेंगे तो काटसा मतलब अभी जो है वो रश्या के लिए ही कहा गया है तर्की के साथ यूएस ने यह किया तर्की ने एस फोरेंड मिसाय सिस्टम रश्या से खरीदा था तो य भारत के लिए अच्छा नहीं है ठीक है इसके बाद अगर हम बात करें अफगानिस्तान को लेके ठीक है अफगानिस्तान और पाकिस्तान को लेके यूएस और इंडिया के बीच में क्या हो सकता तो देखो अफगानिस्तान पाकिस्तान को लेके जो है इसमें भी इंडिया ज देश की जो गवर्मेंट है उसकी मंजूरी नहीं है तो यह हमारे लिए घातक इसलिए साबित हो सकता है कि यूएस की एक अगर आप प्रॉब्लम के पार्ट नहीं हो तो आपको सॉलिशन का पाल बनाने के कोई मतलब नहीं है तो भारत की इंपॉर्टेंच जो है वो खतम कर दी जाएगी भारत को ऐसे जाद नहीं किया जा रहा है इस टॉक्स के अंदर तो यहां पे भारत जो है वह एक अपना अलग से नाम बना सकता था एक अपना पोजिशन बना सकता था लेकिन वह भारत के आठ से जा रहा है कू कि हमारा जो पूरा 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 एक रिलेशन था वो ऑफगांस्टान की गॉर्मcolorman से था और यहां पर तालिबान को अगर कोई समझा सकता है, बात्चीत कर सकता है, कोई immediate कर सकता है, तो वो पाकिस्तान कर सकता है. तो यह सारी चीजे जो है आखा तो देखने की बात करी गई है, ठीक है? तो दिस इजड़ गाई, दिस वाला हमारा य। वाला आर्टेकल, आई होप आपको जो चीज़े हैं यहां पर समझ में आई होंगे ठीक है इसके बाद है असेम्वली पोस्टो केक ओफ ऑन मार्च 27 अब यह क्या है देखो भी यह अभी इलेक्शन्स होने वाले हैं तो उसी की डेट वेट आई हुई है उससाथ में यह कहा जा रहा है कि भीया रिजल्ट जो है वो में टू को सबक्ता आ जाएगा ठीक है इसके बाद देखो आगे बढ़ते हैं economy records in 0.4% growth in quarter 3 देखो पहली चीज़ तो आपको डेटा याद करने की जरूरत नहीं है क्यों याद करने की जरूरत नहीं है क्योंकि यह चेंज होगा quarter 3 quarter 4 ऐसे से करके तो अपने को बस अपने दिमाख में एक idea रखना है कि हाँ ऐसा कुछ हुआ था और यह ऐसा हो रहा है ठीक है तो अपने को यह data याद रखने की जरूरत नहीं है इसके बाद है 23.79 lakh register for free digital library service तो यह करनाटका की बहुत अच्छी news है कि करनाटका की government ने एक government run digital library launch करी दी और last पिछले साल की बात है और उसी के अंदर देखने में यह आया कि 23.79 lakh लोगों ने register करा लिया है इसकी services को avail करने के लिए तो यह अपने आप में बहुत ही अच्छी चीज रही है कि सरकार का एक बहुत अच्छा प्रयास था जिससे कि सरकार लोगों तक education को पहुंचाने की कोशिश कर रही थी और इ देखी की चीजों को याद रखो अगर तो इसके बाद क्या India cannot abandon us श्रिलंका देखो United Nation में क्या हो रहा है कि श्रिलंका के ऊपर वह चलने वाला है वोट होने वाला है कि श्रिलंका के अंदर जो है वो human right violations हो रहे हैं अब यहां पर कहा जा रहा है कि भारत जो है वो श्रिलंका के फेवर में वोट करें ऐसा यहां पर श्रिलंका रिमांड कर रहा है क्योंकि भया हम उनके पुराने पार्टनर हैं उनके पडूसी है और हमें उनका साथ देना चाहिए ऐसे international forum पे और अभी तर हमारी सरकार का कोई इस पर वो नहीं आया है कि भया हम इसको सपोर्ट करने व एक नाम आपको याद होगा जमाल खजगोगी यह देखो एक जनरलिस्ट है वाशिंटन पोस्ट पैस न्यूस चैनल के न्यूस पेपर के और इनको जो है काफी प्रसिद इसलिए थे क्योंकि यह जो MBS है मुहम्मद बिन सल्मान जो है यह प्रिंगाउन प्रिंस आफ साउध साउधी अरविया इनके अगेंस में काफी जादा प्रिंटेशिजम करते थे तो क्या होगा कि जमाल कजगोगी जी को एक जगह पर गायब कर दिया गया गया और इसमें जम्मेदारी ठराई गई थी किसकी साउधी अरभीया की कुछ ऑफिशल्स की और उसमें जमाल सिफाइड फाइल आई है यूएस के रिपोर्ट की उसने ऐसा कहा है उसका ऐसा मानना है कि भाईया MBS मुहम्मद बिन सल्मान का इसमें रोल था इनके मृत्यू के पीछे अल्दो यहां पर जो सिंपल सी बात है कोई सरकार तो एक्सेट करती नहीं है तो क्राउन प्रिंस के जो ऑफिशियल से रिपेजेंटिटीव से उन्होंने इस बात को विल्कुल खारिच किया है कि ऐसा कुछ है नहीं यह एक मन घड़त कहानी है ठीक है चलिए तो दिस इस एक पर यह वाला एडिटोरियल फिर से कर लेते हैं बाइडन वाला देखो सिंपल सी बात समझने कोशिश करना इस एडिटोरियल के अंदर जो आज न्यूस बहुत कम आई है आप उठा के देखेंगे तो आप देखेंगे कि जो न्यूस भी है ना न्यूस सेक्शन में भी कुछ इंपॉर्टेंट नीज नहीं आई है तो मान अब इस पर आर्टिकल की बात करते हैं कल भी सेशन होगा संड़े में ध्यान रखना तो था बाइडन टच्टू सोबर ये सबस्टेंटिव टाइस यह आर्टिकल मैं इसको देखो लाइन बर लाइन नहीं कर रहा हूं मैं आपक बाते बूले था हैं भारत के पक्ष में बाते बूली था हूं बाइडन साब सत्ता में आये हैं क्या इंडिया और ये उस का रेलेज़ो कि यहां पे बात करी जा रही है जैसे कि सबसे पहले अगर हम चाइना वाला इसू ठालने की चाइना से कारण जो है भारत का रिलेशन अभी यूएस के करीब जाने का हो गया क्वार्ट का अमनी इंपोर्टेंस बढ़ा दी फिर हमने एक चीज़ देखी कि किस तरीके से रश्या के साथ हमारे पंगे हो सकते हैं और रश्या के साथ समांग खरीदने से यूएस से हमारे पंगे फ्यूचर में बढ़ सकते हैं एस फोरंडेड में सिस्टम की बात करी नौड स्टीम टू पाइप्लाइन प्रजेट की बात हो रही थी इसके बात अफगानिस्तान वाला एंगल भी हमने समझाए कि अफगानिस्तान की एंगल में भारत का रिलेविंस जादा है नी तो इसके यूज से यूएस वहां पर हम वह ग्रो करने वाली है लें 23.79 लाक रजाए यह आटिकल जो है यह क्या करने की कोशिश कर रहा है देखा आपको पता है कि तमिल नाडू के अंदर जो है क्रेकर इंडस्टी है काफी ज़्यादा मात्रा में वहां पर पटाकों का उतपादन किया जाता है फाइर वर्क इंड वह हॉस्पिटल में है और यहां पर राइटर जो है वह कुछ मुद्धे उठाने कोशिश करेंगी कि क्यों ऐसा हो रहा है और रिपीटेडली ऐसे इंसिदेंस होते रहते हैं उसके बावजूद भी ऐसा रिपीट हो रहा है ऐसा क्या कारण है जिसके जिसे चीज़े देखन a women's दी और यह एक बड़ी दुर्बागे पूहन बात है कि बार बार यह घटना घटी है बार बार 60 50 major बताया है कि हम follow कर रहे हैं बार भार बताया जाता है कि यह कानून बन रहे हैं लोग इस पर ध्यान दे रहे हैं चीछे है घृर ही लेकिन इंसिदेंट जो है रिपीट हो रहे है फिर एको writer जो हैं वो बोलते हैं कि फिर on मतलब यह जो अब इसके बाद क्या हुआ कि आपने कर लिया होगा लोगों का अरेस्ट कर लिया होगा आइडिफिकेशन आफ पॉज़े आपने करा होगा क्या इससे फिर फायता होगा क्या अब आप इस चीश को सुनिश्चित कर पाएंगे कि फूचर में इस तरीगे के इंसिडेंट ना हो राइट है वो बोलते हैं कि कारण क्या कारण है जिसके वज़े से इंसिडेंट हो रहे है वो फिक्स है' यह कारण कोई नए नहीं है यह पुराने कारण है पहले अपसे बड़ा कारण जो सामने आया है वह अन-Lाइसेंस्ट यूनिट जो फर्जी यूनिट बन जाती हैं लाइसेंस के पादन शुरू कर रहे हैं तो उनके ओपर तो कोई regulation नहीं नहीं कोई देखी नहीं पा रहा है जिसके वज़ासे फिर चीज़े देखने को मिलती है कभी कभी क्या होता है कि जो administrative authorities होती है उनके साथ में इनका nexus होता है अब वो nexus किसी भी लाप के लिए हो सकता है किसी भी और चीज़ के लिए हो सकता है बट nexus होता है जिससे की they don't interfere कि आपके बाद license नहीं भी है तो भी आप काम करते चलिए है ना आपको पता होगर labor commissioners होते है labor departments होता है जब यह इस तरीके से human rights का relation हो रहा है जब proper सुजधा नहीं दी जा रही है त industries हो किस तरीके से work कर रही है इसके बाद देखो writer ने एक तो मुद्दा उठाया unlicensed unit का दूसरा इन्हों ने उठाया है कि sub leasing of contracts भी एक बहुत बड़ा issue है sub leasing of contract for क्या होता है इसको भी मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे तो sub leasing of contract की बात हो रही है sub leasing of labors भी होता है यह भी writer ने बाद में उठाया है कि sub leasing of contract, sub leasing of labors यह भी एक बड़ी दुदागेपूर्ण चीज़े हैं जिसके वज़े से चीज़े होती है क्या है यह अब इसको देखो ऐसे देखो कि मानलो भी है चार लोग एक factory में काम करते है ठीक है तो यह क्या हो गया sub leasing of labors अब sub leasing of contracts क्या होगा कि मानलो भी है एक license company है एक license industry है license firework industry है जिस पो order आया मानलो कि भीया आपको 5 fireworks बनाने एक बहुत basic example दे रहो hypothetical example दे रहो अब क्या होगा अब आप यह देखेगा कि भीया पांच में से उसने मानलो उसकी capacity दो बनाने की है उसने तीन बनाने के लिए जो यह illegal वाले fireworks इंडस्ट्री इस थी इनसे कहिए तीन बनाके हमारे लेओ अब क्या होगा भीया इनके आँ तो proper process नहीं है प्रॉपर तरीके से लोग आई नहीं है भीया पटाकर बनाने में भी तो skilled labor चाहिए जो उस काम को जानता होगा वही कर पाएगा ना कोई तीसरा चौथा बंदा आकर तो कर नहीं पाएगा चानक से तो यह चीज़े जो है यह एक बड़े reasons की तरह उभर रही है जिसके chemical liquids जो है वो हर जगा रखे रहते हैं तो पटाके बनाने में उसका use होता है तो जैसी थोड़ी से भी आख पकड़ती है तो पूली आख पकड़के जो है पूरा पूरा माहूल खराब हो जाता है इसके बाद क्या है untrained workers जो है या फिर पाइस rate system जो है यह भी एक बहुत रख लिया जाता है प्रॉपर ट्रेइनिंग दी जाती है तो यह भी एक समस्या है जिसके वज़े से प्रॉब्लम देखने को मिलती है ठीक है अभी जो latest accident है इसका जो कारण जो है वो सामने यह बताया जा रहा है कि यह एक जो लेबर तो थोड़े से चक्कर की स्थिती में त इसके वज़े से जो सेमी फिनिस्ट क्रैकर था वो ट्रिगर हो गया एक्स्प्लोज हो गया और जो प्रेटोरियम मतलब जो वहां पर और चैमिकल सब्स्टेंसेज होंगे जो इनाइट हो गए और फिर यह बड़ा इंसुदेन बनके उभर गया ठीक है तो यह वी एक बड़ लेबर इंटेंसिव मतलब सिर्फ लेबर पर ही डिपेंडेंट यहां पर कोई टेखन लोजी का यूज करके फायर वक्स नहीं क्रेट किया जा रहे है और एंड सोस्ट तक लेबर का यूज किया जा रहा है जो कि अपने आप में कुश्टनिबल बात है क्योंकि इस से भी समस पापड आप खाते हो गए पहले लिज्जत करके कंपनी बड़ी फेमस थी लिज्जत करके एक ग्रूप बनाता है यह एक आपका मतलब यह कह सकते हो आपकी यह सेल गवर्ण बॉड़ी है और यहां पैसा कुछ नहीं है कि कोई प्राइविट कंपनी है कोई एक ओनर है तो लिज्जत पापड जो है वो कैसे बनते हैं कि अपने खुद से हाथों से इसको बनाती है साथ में आठी रेमें आपने ऐसे देखे होंगे भूसारे पापड कंपनी का हैं तो यह किरम आती है तो मतलब समय के सत्धाब चीज़ों को चेंस नहीं soldiers नहीं हो पारी जिसके वज़े समस्ञा देखने को मिल रही है इसके बाद तो यह सेंट्ल निस्टेट गवर्मंट को म इस चीज को समझना होगा कि किस तरीके से technological innovations को इसमें introduce करके include करके इन चीजों की हालत को सुधारा जा सकता है and सबसे important चीज जो ये nexus create हो जाता है ये फरजी industries के बीच में और जो अलग-अलग संस्थान है जो आपसमें इनके बीच में एक pact हो जाता है टाई हो जाता है वो चीज ना हो corruption खतम होगा तो अपने आप ये चीज़े और बेटर लेवल पर आएंगी और government की जो agency जिनका काम है इसको सुनिश्चित करना की proper तरीके से चीज़े चल रही है वो इस चीज को सुनिश्चित करने के लिए आगे बढ़ें अपने काम को अच्छे से करें तो this is what this article is all about इसके बाद बढ़ते हैं continuity not change is not change is Biden's plan for Palestine यह article क्या कहता है इसको भी देखनी कोशिश करते हैं पहले थोगा सा एक basic idea में आपको देना चाहता हूं तो इस्राइल जो है वह आपका देखो तो Donald Trump के समय काफी US के close था ठीक है क्योंकि Trump जो है वह इस्राइल के काफी आप कह सकते हो supporter रहे हैं और उन्होंने इस्राइल को समय समय पर support किया है इसका एक example आपको याद होगा कि Donald Trump ने US की embassy इस्राइल के अंदर जो है वो Jerusalem में बनाई थी कहां बनाई थी Jerusalem ठीक है मैंने मैं आप आप डालना भूल गया हूं औरना मैं आपको दिखाता तो Jerusalem क्या है यह अपने हमें एक समस्या का विशा है between Israel and Palestine Palestine क्या है यह एक thought process है कि एक अलग country बनाई जाएगी और इस्राइल और पैलस्टीन जो है पैलस्टीन लिए कहते हैं कि अगर हमारी अलग country बनेगी तो हमारी capital क्या होगी Jerusalem और इस्राइल भी अपनी capital क्या बनाना जाता है Jerusalem अब मुद्दा क्या है कि वर्ल्ड के अलग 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 countries हैं बहुत सारे लोग से इसका accept नहीं करते हैं कि Jerusalem जो है वो इस्राइल का part है लेकिन US ने जब एक कदम उठाया था कि उन्होंने Jerusalem को Jerusalem में US की embassy बनाई थी for Israel तो यह अपने अपनी message था message क्या था कि देखो जब आप कहीं पर अपनी embassy बना रहे हो तो it means कि आप उस देश की capital में अपनी embassy बना रहे हो तो US ने इंडिरेक्ट लिस्ट इसको compromise कर लिया था Donald Trump के समय अब मामला कहना मामला यह article जो बिसिकली कहने की कोशिश कर रहा है कि बया Trump सहाब तो थे हो चले गए अब आए हैं Biden सहाब तो क्या Biden सहाब का जो अप्रोच रहेगा इसराइल के लिए वो सेम रहेगा जो Trump का था या फिर अलग हो जाएगा और अलग हो जाएगा तो क्या कितना अलग हो जाएगा कि यह सारी जो decisions लिये थे Trump जी ने यह वापस उसको ले लिए क्या यह कहेंगे कि हमारी embassy को हम बंद कर रहे हैं Jerusalem में हम कुछ और दिखेंगे तो यह सब मामला जो है यह इस article में लिखा हुआ थो समझने की कोशिश करते हैं को बहुत डिटेल में बात नहीं लिखी है जो मैं आपको बताया है नहीं थो फेक्ट से यह लिखे हुए और कु और इसराइल जो है हमेशा से डोनाल टर्म के काफी क्लोज रहा था डोनाल टर्म ने की काफी सारी मदद करी थी आपको याद होगा इसराइल ने डोनाल टर्म के जाने से पहले annexation भी किया था न्यूस बहुत बड़ी हाइप होई थी तो उसका भी कारण यह था कि उनको पता इसराइल जो है वहाँ पेंबेसी बना दी गई और वहाँ पेंबेसी बनाई गई तो कहीं न कहीं वह एक इंडारेटली मैसेश था कि भाईया हम रिकरनाईस करते हैं आपकी कैपिटल को इसके अलावा देखो इसराइल जो है उसको इराम भी पसंद नहीं है और इरान भीया आपके डोनाल टरम को पसंद नहीं था तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर किस तरीके से नेक्सस था दोनों ही कंट्रीज के बीच में दूरिंग पीरिड ऑफ डोनाल टरम आप यहाँ पर राइटर जो है वह बाइडन जी की बात करते हैं कि बाइडन जी आएंगे तो क्या क क्या वो टू स्टेट सॉलूशन को सपोर्ट करेंगे तू स्टेट सॉलूशन मतलब यही है कि जो इस्राइल है इस्राइल हो जाओ और एक पलिस्टीन हो जाए और इस्राइल ने जो पर रख एक आगगे सारी एरिया का इलीगली तो वह वापस करके उनके अलग देश बना तो इसका जवाब देखो जो राइटर हैं वो यह देते हैं कि बाइडन साफ जो हैं वो एक्स्टरनली भले दिखा दें कितना भी कि हम चीजों को चेंज कर रहे हैं हम चीजों को उस तरीके से नहीं मोल्डप करेंगे और डिपलोमेटिक बनने की कोशिश करें लेकिन अंदर स जो फैसले ले जा चुके हैं डोनाल ट्रम के द्वारा वो उसको चेंज नहीं करेंगे इसराइल से अपना डिलेशन को मेंटेन करेंगे राइटनेक टम यूज करिए कॉस्मेटिक कि मतलब यह यूएस के तरफ से कॉस्मेटिक ली रिखाया जाएगा कि वो कुछ कर रहे हैं इसराइल से थोड़ा सा नराज हैं कि आप ऐसा करी आप ऐसा करिए लेकिन इंटर्नली वो नहीं चाहेंगे कि ऐसा हो ना ही वो प्रेशर डालेंगे इसराइल के ऊपर तो this is what this article is all about कि जो भी Donald Trump के फैसले थे जैसे कि Jerusalem माला ही ले लो तो Jerusalem में ही embassy रहेगी continue रहेगी प्लस अगर आप बात करो कि और भी कुछ अलग-अलग फैसले future में Biden साव ले तो वहाँ भी कहीं न कहीं वो Israel के साथ अपने relations को build करेंगे बट कहीं न कहीं इंडाइटली अमेरिका ये भी बोलता रहेगा कि हम two state solution को support करते हैं humanitarian relation नहीं होने देंगे etc. etc. यहाँ पर देखो इरान की भी बात आ रही है कि इरान जो है वहाँ भी Donald Trump का अपना लगी relation build हो गया था बिल्कुल enemy वाला है ना बाइडन साब ने तो कहा था कि nuclear deal वापस लाएंगे हम और अब कोशिश भी हो रही है तो देखें फ्यूचर में कि उसके वे भी क्या होता है और जो इरान है उसका इसराहिल से बिल्कुल नहीं बनता है इसराहिल का इरान से है आज की तो पहला एक न्यूज है टूल किट केस टू सीक एंटिस्पेटरी बेल एंटिस्पेटरी बेल बताओ काउन से प्रोविजन में लिखी हुई है इंडियन काम भारत की काउन से लोग में है क्या कानून है जल्दी बताओ समय बेस मत करो मैंने आपको पढ़ाय हुआ है पचास बात कमेंट सेक्षन में आप लोग का काम है आप लोग मुझे ये बताएंगे कि IPC में एंटिस्पेटरी बेल जो है वो कहां लिखी हुई है और क्या एंटिस्पेटरी बेल जो है वो डिस्टिक कोट में डल सकती है दो कुश्चन मैंने आप से पूछें फिर से जवाब देना है पहला इंटिस्पेटरी बेल के बारे में लिखा हुआ है और दूसरा कुश्चन ने कि क्या देश के डिस्टिक कोट के अंदर सेशन कोट के अंदर आपकी अंटिस्पेटरी बेल फाइल हो सकती है अब अंटिस्पेटरी बेल होती क्या है मैं आपको पहले चोड़ सा बताना चाहूंगा देखो मान लो कोई X नाम का बंदा है इसको पता है कि कल को इसके अगिंस में F.I.R. हो सकती है और ये क्या करेगा ये कोट में अंटिस्पेटरी बेल दाल देगा और अंटिस्पेटरी बेल का मतलब ये होता है कि बंदे ने अंटिस्पेट किया है कि future में I can get arrested और अगर मैं arrest होंगा तो मुझे बेल मिल जाए फिर से मैं repeat करता हूँ anticipatory bail का मतलब यह होता है कि anticipate करना कि future में आप arrest हो सकते हो और आपको bail दे जी जाए कि कल को आपको police arrest करने आए तो आप उनको परचा दिखा दो और उसके बाद आपको police arrest ना करे मेरी बात समझ में आई anticipatory bail की तरह हमने पढ़ी थी interim bail यह हमने अन्नव गोस्वामी जी केस में पढ़ी थी याद है आपको interim bail क्या था? interim bail का यह था कि मान लो आपका bail का जो मुद्दा है यह session court में pending है ठीक है? अब आपको कुछ समय लगेगा bail मिलने में तो इस समय जा आप arrest हो जाओगे फिर क्या करोगे? मतलब आप already F.I.R. आपके against में हो चुकी है सारी चीज़ा आपके against में है आपको police arrest करने कभी भी आ सकती है या फिर आपको arrest कर चुकी है और आपका जो bail का मामला है वो session court में pending है अब आप क्या करोगे? आप interim bail file करोगे high court में या supreme court में जिसमें कि आपको यह कहा जाएगा कि भी आ जब तक यह bail का मामला खतम नहीं हो जाए तब तक आपको कम से कम arrest ना किया जाए मतलब अगर interim bail अन्नव दो स्वामी जी के case में आपको याद होगा Supreme Court ने उन्हें दे दी थी क्योंकि यहाँ पर मामला चल रहा था तो interim bail का मतलब यह कि जब तक यह मामला खतम नहीं हो जाता जैसे यहाँ पर अगर bail cancel हो जाएगी तो भया फिर interim bail खतम फिर आपको जहर जाना पड़ेगा अगर अगर यह मामला यहाँ पर pending है तो मैं आपको जवाब ज़रूर दूँगा और मेरे दूसरे question का भी जवाब दीजेगा कि क्या district court के अंदर anticipatory bail file हो सकती है या नहीं ठीक है चलिए और वैसा आपको बताई जेता हूँ चलो यह तो आप बताना मुझे supreme court के अंदर आप कब जाते हैं जब आपके fundamental light का violation होता है आप high court में कब जाते हैं जब आपके fundamental light का violation होता है किस-किस माध्यम से आप supreme court and high court में case लेके जाते हैं आप rates के माध्यम से लेके जाते हैं रिट्स कितनी होती है पांच होती है कौन-कौन सी हेवियास कॉर्प्स, मैंडम मस, सर्षेशोरी, कुई वारंटो, प्रोवीशो, ठीक है, इसमें से कुछ रिट्स जो हैं, वो पबलिक और प्राइवेट बादि जोनों के अगेंस्ट में इशु हो सकती हैं, ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे, चाइना पुस बैक फ्रॉम फिंगर फॉर यह तो यहां पर देखने कोई मिला है कि चाइना जो है फिंगर फॉर से भी पुल बैक कर रहा है तो यह बहुत अच्छी बात है दोनों ही देशों के लिए इंडिया एंड चाइना के लिए कि जो बॉर्डर पे इतने समय से जो टें कि फूचर में अब जो है चाइना जो है इस तरीके के बवाल को अंजाम ना दे तो डिसंगेजमेंट जो है हम जानी रहें काफी दिन से न्यूज में आ रहा है कि चल रहा है और उसी के तरफ यह आगे कदम बढ़ा है कि भाईया अब फिंगर फॉर से भी जो है चाइना ने पूल बैक कर लिया है फिर इंडियन कंसर्ण अबाउट प्रिविस सी ऐसा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बोला है तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने फेस्बुक एंड वाटसप की जो कंट्रोवर्सी हुई थी प्राइवेसी वाली उसके उपर अपनी स्टेटमेंट इंडिया स्टेटमेंट क्या एपित इंडिया कि जो एकस है वाई को मैसेज करेगा तो यह मैसेज जूआ है यह फेस्टुक भी पढ़ लेगा फेस्बुक के पास भी चला जाएगा तो अ MON ид 근데 आ दो सीफ जस्टिस ऑफ इंडिया न Number-, ऑफ औम आप जो है कि उन Link से मिषक नि मतलब we are very conscious about our privacy और हम इस तरीजी चीजों को यहाँ पर होने नहीं देंगे एक चीज आपको पता होगा कि यह वाट्सअप का अपडेट आ रहा था यह सिर्फ इंडिया के लिए और हमारे आसपास के देशों के लिए आ रहा था चोंकि European countries इस तरीजी का अपडेट नहीं ला सक है कि भाईया अगर आपने एक डेटा को एक आप की information को दूसरे आप को दी तो वह कानून अपराद हो फिर आपको काफी सारी penalty जो है वह पे घंनी पड़ेगी तो इस तरीकी का law भारत में भी राने की बात चल रही थी लेकिन कब आता है क्यों आता है कैसे आता है यह अपने की news है कि केला के तरफ से case file दो आता है कि भाया क्यों देना है क्यों नहीं देना है तो उसी को पर Supreme Court ने date को आगे बढ़ाया है और let's see final decision क्या आता है इसके बाग बांगलादेश के authorities ने रोहंग्यास को island में भेज दिया है आपको पता होगा भाशन चार करके जो है एक island बना गया गया तो ध्यान रखना यह एक island बनाया गया है एक million लोगों को settle करने के लिए कहां के द्वारा बांगलादेश के द्वारा इसमें जो refugees है रोहंग्यास refugees है यह प्लान है बांगलादेश का कि उनको भसंचार में settle किया जाएगा तो उसी के चलते हुए 2000 refugees को और भेजा ग करने की कोशिश कर रहे हो और आप उनको साथ कैसा behavior करोगे कैसे उनको रखो कि कुछ पता नहीं है कुछ idea नहीं है लेकिन जो भी है अब यह तो है कि भाई बंगलादेश इस तरहीं कदम को उठा रहा है एक इंडिया में भी सुनने में आया है कि हमिश्या जी ने कहा है कि after the कुछ बोला उन्होंने after the vaccination वाला drive CAA को implement किया जाएगा भारत में although उन्होंने यह भी guarantee कि जो इंडियन माइनर्टीज है भी आपको परशान होनी की ज़वरत नहीं है ठीक है तो this is it guys this is हमारा आज का session चली इस एक बाइसको repeat करते हैं तो आज हमने देखें फर्स्ट हमने यह एडिटोरियल जो है यह firecracker industry से related था हमने देखा कि क्या कारण जो है राइटर के according थे जिसके वज़े से यह चीज़े देखने को मिलती है और क्या चीज़ों में हुधार करके इस चीज़ों को रोका जा सकता है firecracker industry में समस्या जो है वाज पहली बार नहीं हुई है सब्सक्राइब बात रही कुछ दोगों ने पूछा तो बता जेता हूं Sunday का session हम कल कवर करेंगे science and tech का और जो कल दो एडिटोरियल आए हुए थे important उसको हम इसी week में कवर कर लेंगे मैं आपको date wise बता दूँगा तो आप लोग इतना परिशान मत होईए don't worry about it trust me और पढ़त जरुनाल टरम्प के relation थे इसराइल के साथ और क्या बाइडन जी के भी relation वैसे रहेंगे क्या बाइडन जी भी openly इसराइल को इतना support कर पाएंगे जैसे टरम्प साहब ने किया था तो जवाब आता है कि openly तो नहीं करेंगे लेकिन अंदर से support रहेगा और सेन जैसा टरम जी न इन जैरुसलेम तो यह अपने आपने एक question है और इस चीज़ को समझना होगा इस चीज़ को आपको अंदाजा लगाना होगा कि ऐसा actually में नहीं है कि जो जैरुसलेम है वो कोई मतलब of course जैरुसलेम is a disputed part disputed territory between Palestine के लोग और आपके इसराइल के लोग बट यह जो step उठाए ग अब वो चीज़ आपस तो नहीं करी जाए कि Baden जी के त्वारा यह चीज़ राइटर बोलते हैं राइटर यह बोलते हैं कि Baden जी जो है वो cosmetic way में मतलब दिखावे के लिए इसराइल से थोड़ा तो distance दिखाएंगे या कुछ चीज़े बोलेंगे against में बोलेंगे इसराइल क इसराइल के बारे में देखा तो 32 के अंदर सुप्रीम कोट में जाते हो हाई कोट में आप 226 के अंदर जाते हो ध्यान रखना आर्टिकल अब देखो बाइडन साब जो है राइटर ऐसा बोलते हैं कि he also cannot be stuck in West Asia for too long जादब सकते हैं और इनको भी इस रीजन की समस्दा को जल से जल्द solve करना होगा और अमेरिका की closest allies भी West Asia में ही पाई जाते हैं ठीक है अब देखो यह भी एक ही राइटर बोलते हैं कि अगर इन्होंने तरीके से चीज़ोड को sort out नहीं किया तो काफी imbalance हो जाएगा वहाँ पे तेको Saudi Arabia नाराज हो सकता इसराइल नाराज हो जो जो के भी या उल्ट सिद्धी हत्ते करेगा है ना फिर क्या देखो ओबामा जी किया वापस बात दो लेकिन ओबामा जी जो है वो narrowly focus करते थे इरान nuclear program के उपर इन्होंने force and proxies का use नहीं किया diplomatic तरीकों का use किया और उसके थूरू इरान के साथ एक solution पे निकल किया जिसका नाम था इरान nuclear deal ठीक है अभी अगर हम बात करें तो बाइडन साब के टेन्योर में पहली बार इरान की कुछ प्रॉक्सी के उपर bombarding हुई है तो राइटर अब यहां पर देखो क्या कहानी बनाने राइटर यह बना रहे है कि देखो बाइडन साब जी है बहुत केरफुल है अभी आ इधर इरान को भी इन्होंने थोड़ा सा भी तंग कर दिया कैसे तंग कर दिया कि इरान की कुछ प्रॉक्सी इस थी जो यूएस को तंग कर दी इतनी राइट में यह उनको पर bombarding कर आगी ठीक है आप रायकर बोल रहे है कि यह जो situation है यह खतरनाक हो जाती अगर सिर्फ यही होता है बाद आप समाझ रहे हो मतलब अगर बाइडन साथ में स्थित इरान के ऊपर यह चीज करिये होती तो एक बार के लिए इरान नालाज भी हो सकता तो ऐसे अभी भी इरान चांसे है कि नालाज हो जाए इस बात से कि भाई यह हमारे उपर bombarding करा दियो फिरान युक्ली आप को बाइडन सब्सक्राइब करने पड़ेंगे ऐसा रायटर बोलते हैं अब वह तीन चैलेंजिस कौन फॉन से इक बार देख लिया जाए तो सबसे पहला पर यहां पर यह आ रहा है कि पहला जो है कि अभी जो यह बॉंग कराया है बॉंग फ्रों इरान विनिया के इसके अलावा पिर और देखो दूसरा क्या है US की डिपेंडेंस ऑन साउधी अरेबिया जो है रिडियूस हुई है recent years में ठीक है तो इसके वाज़े से क्या है कि साउधी अरेबिया को भी बात पता है कि US जो है पहुंए जादा भाव नि दे रहा है तो साउधी अरेबिया जो है ना तीसरा क्या है elephant in the room is right आपको पता है कि इस्राइल को इरान बिल्कुल पसंद नहीं है और आप दिया एक तरफ इरान पे कह रहे हो कि आप जो है human right violation कर रहे हो या फिर साउधी अरेबिया को भी आपने का रहे है कि आपने human right violation किया है यमन वादे मामले में तो हम आपका साथती कर रहे हो अपना support हटा रहे है तो फिर आप इस्राइल के लिए चुप क्यों इस्राइल भी तो पर काफी समय से human right violation कर रहा है और कब तक चुप रहा होगे तो यह तीम जो समस्तिया है अभी बाइडन साथ के सामने सबसे ज़्यादा है लास्ट मेरे को राइटर जो ह बहुत है आपके जो policies हैं वो आपको सामने लाने होंगे चाहे फिर कोई नाराज हो चाहे कोई खुश हो ठीक है इसके बाद देखो अगला article जो है वो है आधार आधार as a hurdle अपकोस आधार कार्ट के ऊपर यह आठिकल आया है आधार नंबर के ऊपर यह आठिकल आया है मामला क्या है कि भारत के अंदर अभी हुआ क्या कि बहुत सारे लोगों के आधार कार्ट ना होने के वज़े से राशन कार्ट जो है वो cancel हो गए या फिर ऐसे आधार कार्ट ना बने होने के कारण या फिर आधार कार्ट में को समस्या होने के कारण जो उनको benefits मिलने थे government के तरफ स वह वह अवेल नहीं कर पाए फ़र एक्जामपल आप ऐसे लेलो मांग लो भईया चावल रोटी गेहूं रोटी का लगशक्त हो गेहूं चावल ठीक है यह सब राशन लेने के लिए आपको अधारकाट लेके जाना पड़ता होगा जो भी गरीब देखा के नीचे आते होंगे उनके लिए काहा हूँ Taylor के लिए आपर वी सरकार की स्कीम से उसके लिए अब खाए किसी के पास अधार कर नहीं है और वह गरीब ही है वह गरीब बफैक्जिली ही उनके पास भो अल्गर भी नहीं है तो अगर वह वंचित रहह जा रहा एए इस सर विसको अग्रेह गेने से तो नुक्सान आखिर में वो किसका रहा है अफकॉस जनता का हो रहा है उन लोगों का हो रहा है जिनको इसकी सब चाना जरूर रहत है जिनके लिए स्कीम बनी है बड़ एक आधार बना होने के वज़े से उनको वो स्कीम का फाइडर नहीं मिल पा रहा है इसी साथ को टाइटल समझ मा य कि आरा होगा आधार ऐसे हर्ड़ल कि तरह काम कर रहा है सुप्रीम कोट में में ये बात को एकसेट किया और उसको कहाथ कि ये चिंटा का विशा एक मामला आये उसमें यह लिखा हुआ था कि तीन करोर राशनकाड जो है वो कैंसल हो गए भारत के अंदर आधार से में डाटाबिस कनेक्टिविटी नहीं की कारण अब यह अपने आपने चिंटा जनेक विशा है कि भईया तीन करोर राशनकाड अगर कैंसल हो गए तो इसका मतलब तीन करो इसे लोग जिनको जरूरत थी खाड़ी पथारतों की फ्रम गॉर्णमेंट वो उसका बेनिफिट नहीं उठा पाए है और यह अपने आपने चिंटा का विशा सुप्रिंग को ने बात को उठाया है और सुप्रिंग को ने पहले आधार कर जब वर्डिक्ट आये तो आपको सेुप्रिंगी और आधार कर यह नींरी क्या जाते हैं भाई तुम लोग इसनटी सब्क liplace करते और मोゲघ्ट करते दे लिद्भा पडे रहते हो घर घर में अच्छी माहऊर में रहते हो तो तो तुम्हें पता ओगी पट जो लोग लेबंड लोग होते हैं जो मघनत कर नहा उनका फिंगर्स दीखेगा उनका फिंगर्स जो है वो खिस जाते हैं उसके वज़ा से फिर उनके थम इंप्रेशन भी काम नहीं कर दें तो इस चीज़ को भी राइटर नहीं रखा हुआ है कि भाया अगर कोई इस टेक्निकल्टी इसके वज़े से नहीं चीज़े प्राप कर कर रहा है कि उसके थम इंप्रेशन मैच नहीं कर रहे हैं या ऐसा नहीं हो रहा है तो यह सब कितनी गलत बात है में देखो एक सिंपल सी बात समझो कोई भी स्कीम होती है उसका क्या कार होता है लोगों का बेनिफिट ठीक है गरीवों का बेनिफिट जो जिसको जरुराइक म बढ़ा रहा है और इस पर कुछ स्टा उठाने की जरूरत है क्योंकि अगर सिर्फ इसके वज़े से आप किसी को भंचित रख रहे हो इतनी अच्छ अच्छी स्कीमों से या आप जो भी आपने स्कीम बनाई है तो वह गलत चीज है ठीक है तो यह सारी चीज है बढ़े आगे ठीक है चलिए इसके बाद देखो अगला आटिकल जो है आपका वो है फॉर री सेट क्या आटिकल है यह फॉर री सेट यह आटिकल जो है यह भी बात करता है यू एस चाइन चाइना के रिलेशन के बारे में थोड़ा सा इसको भी देख लेते हैं इसमें आटिकल के रिलेशन अब आगे बढ़ने वाले हैं तो एक बात यहां पर लिखी होई है कि आप इनकी मीटिंग होने वाली है तो अलास्का में इनकी मीटिंग चल रही है तो काफी सारे important मुद्दों के ओपर यहां पर questions पर बात होगी और वैसा तो इस तरीके के करी टोडल हमने पहले भी discuss किया हो था कि क्या बाइडन साब के आने के बाद चाइना इस तरह रिलेशन अच्छे हो जाएंगे तो ऐसा नहीं है देखो जो डोनाल्ड टरंप नी किया वही policies बाइडन साब आगे बढ़ाएंगे बास होस्टाइल अप्रोच भी रखेंगे तो चाइना से क्या बात करेगा युएस युएस उठाएगा मुद्दा की जो आप विमन डाइक कोडिशन कर रहे हो अपने अरिया में आप ले सी पर जो बावाल तर रहे हो आपने जापान के साथ जो बाटर रिशू छेड़ दिया है आपने अर्रोसी परोसी देशों के साथ बाटर रिशू छोड़ दिया है आपने होंकों के साथ जो परिशानी करेट कर रखी है है आपने ऑस्टेलिया के उपर प्रेश डाल दिया तो उसके बाद चाइना नहीं तुम्हें से ट्रेड नी करेंगे तुम्हें से वैपार नी करेंगे तो इसा तरीका है लोगों को मत्तिमी जी करती है मैं आपको पढ़ा हूंगा हम कैड़ने कि किसी से नहीं पढ़ पाएंगे तो हम कितनी जलत सीच कर रहे है तो यह सारी चीज़ देखने को मिल रही है तो यह तो चाइना क्या उठाएगा चाइना चाहता है कि भाया जो यह ट्रेड रेट का बवाल हुआ अगला आटिकल जो है यह न्यूज है मैं आपको बोला बाइंदू ने डाउनलोड करने वादा पेज को ऑप्शन हटा दिया था इसलिए मैंने फोटो ले लेके चिपकाई है इस पर आज ही है वो कुछ टेखने के इस वेबसाइट पर मिजरी नोट्स विल नाट करी अनी इंट्रेस्ट ता इलेक्टरल बॉन विच विल बी अ बेर इंस्टुमेंट विल नाट करी ता नीम ऑप टेई जिसे मान लोग कि कोई पॉलिटिकल पार्टी है के के ठीक है इस पॉलिटिकल पार्टी को आप में डिसाइड कि मुझे हजार रुपर देने तो क्या सिस्टम ऐसा जाग कि आप इनके ऑफिस पे जार रुपर डोनेट कर सकते हो क्या नहीं सिस्टम क्या है आपको इसके लिए बैंक में जाना पड़ेगा और यह बैंक भी स्पेसिफिक बैंक पर आप जाएंगे आप यहां पे हजार रुपर देंगे आप बोलेंगे मुझे फला पार्टी को इलेक्टोरल बॉंड देना है मुझे पैसे देने हैं तो आप बैंको को हजार रुपर देंगे आपको इसके बदले में इलेक्टोरल बॉंड मिलेगा क्या मिलेगा इलेक्टोरल बॉंड यह इलेक्टोरल बॉंड जो है आप इस KKP पार्टी के ऑफिस में जाकी KPP पार्टी को देंगे फिर यह KPP पार्टी के बैंक आएंगे इलेक्टोरल देंगे, उसके बदले में इनके kaufen में पैसा आ जाए को भी कमयर्टन में नहीं बता रहा है, यह रबरे दुर्भागान के खून बात है आप लोको में एक मिनुट दिखाऊं तर में स्पेक्ट करता हूं में भी आप बता दो eligibility क्या है तो as per the provisions of the scheme electoral bonds may be purchased by a citizen of India or entities incorporated or established in India a person being individual can buy electoral bonds either singly jointly with other individuals only the registered political parties which have secured not less than 1% of the votes pulled in the last log sabha elections or the state legislative assembly are eligible to receive the electoral bonds ठीक है इसाजी चीज़ समझ में आई अब यहाँ पर news क्या है news देखो मामला क्याना है कि इसमें जो पेई का नाम नहीं बताया जाता है इससे क्या होता है इससे यह होता है कि मामलो तुमने electoral bond के नाम पे तुमने किसी को एक करोर रुपे देगी किसी पार्टी को अब वो पार्टी जब करको सक्ता में आईगी तो फिर आपको फेवर लोटाएगी कि नहीं लोटाएगी है ना तो जब वो फेवर लोटाएगी तो कैसे लोटाएगी आपको बिजनेस अप्रस्टी जादा देगी आपको गवर्मेंट में के जो भी टेंडर साइंग ये कुछ भी ऐसे चीजह होंगी वो काम देगी आपका थोड़ा सा फाइडा कर देगी तो ये चीज रोपने के परशान हुशन साब ने केस डाल दिया है सुप्रीम कोड के अंदर और उसी का नाम लाए कि सुप्रीम कोड जो है इसके केस में प्ली सुनने वाली है ठीक है क्लियर हुई बाग बैंक कर नाम अभी तर्छ आप मेंसे किसी ने नहीं बताया बैरी गूट सभी ने बता दिया एक भाई ने लिखा है वर्ड बैंक तो मेरे भाई वर्ड बैंक अंसर नहीं है SBI है State Bank of India सिर्फ SBI जाके ही आप पैसा सब्मिट करके Electoral Bond इशू करा सकते हो किसी भी वर्टिकल पाटी को देने के लिए इसके बाद देखो अगला आटकिल है इंडिया है अश्योड श्री लं श्रिलंका को अमने ताइक भी हम सपोर्ट देंगे किस चीज में अभी देखो श्रिलंका की उप्र हुमन डाइट वालेशन के काफी सारे आवोप लगे हुए हैं और यहां यहां युनाइटिन नेशन हुमन डाइट कांसिल में इसके वोट होने वाला है तो इसी में श्रिल पॉलिशी भी दी है स्क्रापिंग पॉलिशी के अंदर जो रीजर्ट पेट्रोल की लिमिटर्ट खतम हो जाने वाली गारियां होंगी वो किस तरीके से स्क्राइब होंगी और फिर उनको नई गारी खरितने के लिट जो सबसेडी दी जाएगी यह सारी चीजे इसमें लिख जाना चाहरा है तो वहांकी जो गवर्मेंट है और वहां पर तालीबान के पीच में समझ बठा के जाना चाहरा है जो की वैसे possible है नहीं अगरा जोड़ना यह हिए कि अफ्गानिस्तान से जैसे यह जाएगा अगर चला जाता है और सिर्फ तालीबान और सरकार के ऊपर शु बहुत अलग issue है तो यह सारी चीज़े हैं और उसी को content आके बढ़ा रहे हैं बागी देखते हैं क्या होता है ना तो this is it guys जल्दी से एक पार revise कर लेते हैं क्या हमने जाग्या पड़ा सबसे पहले देखा हमने एक article देखा Biden साब वाला है ना Biden and the West Asian Tinderbox फिर हमने एक article देखा अधार as a hurdle फिर हमने एक article देखा for a reset इसमें हमने देखा कि किस तरीके से जो चाइन एंड यूस के बीच में अभी deal होने वादी है या फिर इक नीट हो ली है वो किस point पर जाके रूप लेगी है क्या बात होगा है ना फिर हमने electoral bonds के बारे में देखा हमने शिलंका के बारे में देखा हमने निटिन जट्रीकी के बारे में सुना फिर हमने आफगामिस्तान के बारे में थोड़ा सा देखा ठीक है तो this is it और एक बार फिट से सारा रिवाइस करेंगे लेकिन उससे पहले कोई doubt हो कोई समस्चा हो तो comment section में आप लोग बताए बहुत स एक हजार रुपे डोनेट करने हैं ठीक है क्योंकि minimum amount एक हजार है तो 100 रुपे नहीं कर सकता हो कितना कर सकता है एक हजर और एक करोर अगर होंगे तो एक करोर करते हैं कोशिश करते हैं समझने ही कोशिश करते हैं कि writer जो है इस article में क्या बोलने की बाद कर रहे हैं तो देखा अभी एक वीक आफटर दर फस्सीर समिट हुई है कॉडिरेटर फ्रेंबर क्वार्ट की बात हो दिया है क्वार्ट की वर्च्वल मीट होई थी बशक्रिबच को घर हो सकते हैं टैन सी प्रेश फेलेटर थे सी प्रेष क्लामिट चेइंज हो गया क्लांप्रची हो गया हे प्रिक St. तो में मुद्धे तो पर के यह थे तब एक जो छुपावा मुद्धा था वो चौथा सी था वो क्या था चाइना थिक है तो अभी देखो जो अलस्का वाली मीट के तो पर नहीं जाएंगी यो कि हमने अल्री से रिटेट काफी सारे आर्टिकल डिसकस कर लिए हैं अब इस आर तो आया है कि भाई कोविड नाइन टींग में जुसरा साथ कोपरेट करेंगे क्लाइमिट चेंज के मुद्धे में हम बात करें नेखनोलोजी के मुद्धे में हम लोग साथ रहेंगे साथ ही साथ वो एक इंडिया का और बागी कंट्रीज का ये भी था कि चाइना का जो माहुद क्रेट किया जा जाए चाइना के द्वारा उसके अगेंस्ट में भी हम लोग एक साथ खड़े होंगे ठीक है तो यह बात यहां पर आइटर कह रहे है इसके बाद इसके बाद इंडिया की बाद हो रहे हैं कि भारत जो है वो वर्ल्ट का लाज़स मेनुफेक्चर वाक्सीन बन चुका है और हमने काफी सारे कंट्रीज को भी सप्लाई किया है COVID-19 की वैक्सीन तो यह बात भी है ठीक है जिसके बाद ये सब चीजे तो दिखी हुई हैं, जैसे इसमें 3C को एक्स्प्रीन करने गाई तर जो पहले 3C हैं वो क्या थे, तो पहला जो था COVID-19 की वेक्सीन वाला था, उसमें इंडिया क्या बूल होगा, हमने देखा, दूसरा प्लाइमेट चींज के लिए अगर इंडिय करेगा, solar panel technology को लोगों तक पहुचाने के लिए छुटी योटी countries तक पहुचाने के लिए इंडिया का भी फायदा होता, 2016 में ये वादा किया था, बट प्रम साहब के आने के बाद ये चीज बिल्कु थंडे रस्टे में चली गई तो भाई चाहेगा कि जल से जल ये चीजे हों, तो हमने दो सी के बाद में देखा कि COVID-19 वाला जो सी है, उसका भारत कर क्या परस्पेक्टिव है, प्लाइमेट चींज के लिए भाल कर क्या परस्पेक्टिव है, critical technology तो आप समझी सकते हो कि भाई बलकु जबूरी है, हमें technology शेयर करना है, हमें difference के technology चाहिए, ये सारी चीज़े हैं, अब आता है 4C, 4C है क्या, चाइना, तो अगर आप history उखा के देखो, पुराने कुछ foreign relations देखो, या हमारे इंप्लोमेसी देखो, तो आप एक चीज़े देखो कि भारत जो है, कभी भी इस तरी चीज़ों में इंडर्ज नहीं करता था, कि भाई हम किसी एक country क के तरह incline हो जाएं, लेकिन past एक दो साल में चाइना का जो रुद है, कुछ इस तरीके से हो चुका है, कि भारत को फिक US के थोड़ा सा करीब जाना पड़ा, क्वारत में पहले कभी भारत military exercise करने के लिए ज़र्दे तयार नहीं होता था, लेकिन इस बार क्वारत को kind of military group भी बना दिया गया, चारो कंट्रीज जो काट के members हैं, Australia, Japan, India, US सबने military exercise करी, तो ये सारी चीजे जो हैं, कहीना ने इस चीज को दिखा रही है, कि भारत इस बार को समझ रहा है, कि जो चाइना है, वो हमारे लिए एक थ्रैट्र, चाइना जो है, वो हमारा परोसी भी है, चाइन जो है, वो एशियन कंट्रीज में अपनी दब्तवागी बना रहा है, जो थी भारत के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है, तो कहीन अभी भारत ने इस चीज को समझा है, और वो इसलिए US के close आ चुका है, तो ये जो fourth C है, चाइना वाला, उसका भी भारत ने, मतलग जो, य है, उसमें फिर ये बात भी सामने आईए कि भाई आफ फ्यूचर में ये लीडर्स जो है, ये मिलने वाले हैं, तो ये चाइना वो चाइन बद एक इन डारेंटली मैसेज है कि भाई तुम हमसे पंगा लोगे तो हमारे पर इसे चार कंट्रीज का धूप जो है, ये चुप नहीं रहेगा, ठीक है, तो this is what this article is all about, ठीक है, कोई doubt इसमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, कोई doubt समस्या नहीं होनी चाहिए है, ना, clear work, चाहिए, ठीक है, कुछ और इतने में कोई problem नहीं ना, सही है, बढ़ते हैं आगे फिर अगले आर्टिकल के उपर, अगले आर्टिकल है बूस्टर,